नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सभी लोग देख रहे होंगे कि हम लोग UPSC और आपके स्टेट PCS को ध्यान में रखते हुए ये सभी क्लासें ली जा रही हैं। और इसमें आप देखे होंगे कि सबसे पहले हम लोगों ने प्राचीन भारत का इतिहास देखा था, उसके बाद मध्यकालीन भारत का इतिहास भी देखा है। अब हम लोग प्राचीन भारत के इतिहास की बात कर रहे हैं और इसमें आप लोगों ने लास्ट क्लास में देखा होगा, हम लोगों ने साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद के बारे में एक सामान्य जानकारी देखी थी। और आप लोगों को बता दूं कि ये सभी क्लासें आपको प्रीलिम्स में फ़ायदा पहुंचाएंगी और मुख्य परीक्षा में भी आप लोगों को काफ़ी फ़ायदा देंगी। और अगर आप लोगों के पास टाइम है तो आप लोग NCERT बुक्स ज़रूर पढ़ लें, क्योंकि उनके बिना कुछ नहीं होने वाला है। और वैसे कई लोग ये भी पूछते रहते हैं, क्या इन क्लासों से आपका वनडे एग्जाम भी कवर हो जाएगा? क्योंकि आप देखते हैं कि स्टेट लेवल और आपका सेंट्रल लेवल पर भी तमाम एग्जाम होते रहते हैं, SSC, Bank, Railway, या आप देखिए शिक्षक भर्ती, पुलिस भर्ती, एसआई, दरोगा, समझ रहे हैं आप लोग। तो आप देखिए अगर आप लोग इन क्लासों को पढ़ लेते हैं तो इतना यकीन मानिए आप लोग कि आपका कोई भी क्वेश्चन इनसे बाहर नहीं जाएगा। आज की क्लास में हम लोग भारत में जो विभिन्न संस्थाओं का विकास हुआ है उनका ओवरव्यू लेंगे हम लोग। और याद रखिए इन सब के लिए आपकी एक सेपरेट प्ले लिस्ट सूची बना दी गई है जिसका नाम रखा गया है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। इसी में आपको सभी क्रम से क्लासें मिल जाएंगी, वहां जाकर आप लोग देख सकते हैं। आज हम लोग सबसे पहले तो न्यायपालिका के बारे में बात करेंगे कि आखिर न्यायपालिका का विकास किस तरह से हुआ है, भारत में सिविल सेवा का विकास किस तरह से हुआ है, पुलिस व्यवस्था, सेना व्यवस्था या शिक्षा का विकास किस तरह से हुआ, इस पर भी बात करेंगे। आप लोगों ने एक मैकाले का सिद्धांत जरूर सुना होगा, उस पर भी हम लोग बात करेंगे। वुड का डिस्पैच सुना है आप लोगों ने, उसे भी हम लोग देखेंगे। हंटर शिक्षा आयोग, उस पर भी बात करेंगे। भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम जो आया था उस पर भी बात करेंगे। शिक्षा प्रस्ताव, सैडलर, सैडलर विश्वविद्यालय आयोग, हार्टोग समिति या वर्धा योजना, सर्जेंट आयोग, राधाकृष्णन आयोग, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग या कोठारी शिक्षा आयोग या राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 हो। और आप देखिए कि आपकी जो नई शिक्षा नीति आई हुई है उस पर हम लोग कई बार बात कर चुके हैं और आप लोग कहें तो एक क्लास ही उस पर हम लोग ओवरव्यू ले लेंगे। और भारत में समाचार पत्रों का इतिहास किस तरह से रहा है उस पर भी हम लोग बात करेंगे। यानी कि आप देखिए इतने टॉपिक हम लोग कवर करने वाले हैं, कितने, इतने सारे टॉपिक आप कवर करने वाले इसमें आपकी।
तो चलिए सबसे पहले हम लोग न्यायपालिका के बारे में बात करते हैं। और आप सभी जानते हैं कि आज भी हमारे देश में न्यायपालिका आप लोगों को देखने को मिलती है कि नहीं मिलती है। न्यायपालिका की बात करें तो भा न्यायपालिका किसी भी देश के लिए हृदय के समान होता है। यानी कि आप देखिए कि अगर हमारा हृदय ना हो तो शरीर का कोई मतलब नहीं रहता है। इसी तरह आप देखिए कि अगर आप हमारे देश में न्यायपालिका ना हो तो लोगों को न्याय मिलने की उम्मीद खत्म हो जाएगी और वो आप देखिए कि एक तरह से उसके अधिकारों का भी खत्म हो जाएंगे। और जिस लोकतंत्र की हम लोग दम भरते हैं या आप लोग देखिए इंसान होने की बात करते हैं ना, उसका कोई मतलब ही नहीं रहेगा। तो इसके स्वस्थ और सुचारू ढंग से कार्य करने पर नागरिकों के जीवन में खुशहाली खुशहाली व्यवस्था में विश्वास और भविष्य के प्रति सकारात्मक सोच बनती है, यानी कि हर व्यक्ति की। और आप सभी ने आर्टिकल 124 पढ़ा होगा, अनुच्छेद 124 आप लोगों ने पढ़ा होगा। आप देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट की बात की गई है, आपके राज्यों में आप देखते होंगे कि हाई कोर्ट की बात की गई है, या आप देखते हैं कि स्थानीय न्यायालय देखते हैं आप लोग, स्थानीय अदालतें देखते हैं आप लोग। आप देखिए कि आपके देश में आपकी जिला अदालत भी होती है। तो अंग्रेजी राज्य की स्थापना के पूर्व भारत की न्याय प्रणाली अस्पष्ट और असंतोषजनक थी। पूरे देश में विभिन्न न्यायिक संरचनाएं थी और न्यायिक कार्य पूर्णतः धार्मिक विधियों, परंपराओं, रीति रिवाजों, व्यक्तिगत मान्यताओं पर आधारित थी। प्रशासनिक व न्यायिक कार्य आपस में विभाजित नहीं थे और विधि के समक्ष समता, समानता और विधि के शासन का सर्वथा अभाव था। आप देखते हैं कि राजाओं के आप लोग समय समय चले जाइए, आप लोग औरंगजेब का समय पढ़े होंगे। आज भी उस समय की आप देखें नीतियों के कारण आज भी हिंदू मुस्लिमों में खाई बटी हुई है, क्योंकि आप देखिए कि उसने धार्मिक कट्टरता की नीति अपनाई थी। न्यायपालिका में भी, न्याय में भी आप देखिए हिंदुओं के लिए अलग न्याय व्यवस्था थी, मुस्लिमों के लिए अलग न्याय व्यवस्था थी। और उस समय राजा एक तरह से मुख्य न्यायाधीश हुआ करते थे, कहिए आप लोग। यह अंग्रेजों की देन है आज भारत में एक सुदृढ़ और आधुनिक न्याय व्यवस्था। और आप देखिए कि भारत से अंग्रेज बहुत कुछ ले गए, लेकिन बहुत कुछ हमें मिला भी है। किंतु अंग्रेजों का उद्देश्य भारत में न्याय प्रणाली की एक सुव्यवस्थित ढांचा स्थापित करना नहीं था। वे तो भारत में औपनिवेशिक शासन को स्थायी बनाए रखना चाहते थे और इसलिए अन्य संस्थाओं के साथ न्यायपालिका में भी सुधार करना पड़ा। उन्होंने भारत में पहली बार विधि का शासन, लिखित कानून संहिता और प्रशासन व न्यायपालिका के पृथक्करण की दिशा में ठोस कार्य किया। आप देखिए कि किया था उन्होंने अपने उद्देश्य से इसका गठन, लेकिन आप सोचिए कि भारत को भी उसका कुछ फायदा मिला। और न्यायिक सुधार की दिशा में आरंभिक प्रयास अगर आप देखें तो गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग्स द्वारा किया गया था और उन्होंने प्रत्येक जिले में जिला कलेक्टर के समान जिला दीवानी और जिला निजामत न्यायालय की स्थापना की थी। और जिला दीवानी न्यायालय कलेक्टर के प्रधान नियंत्रण में और निजामत न्यायालय सामान्य नियंत्रण में रखा गया। और इन न्यायालयों के विरुद्ध अपील क्रमशः हिंदू और मुसलमान विधियों के अनुसार होती थी और जिला निजामत न्यायालय मुस्लिम कानून के अनुसार अपनी सुनवाई करती थी और जिसकी सहायता काजी या मुफ्ती करते थे। और इस प्रकार प्रारंभ में स्थापित न्याय प्रणाली में भारतीय प्रभाव अधिक था तथा प्रशासन एवं न्यायपालिका के पृथक्करण का भी पूर्णता स्पष्ट नहीं था। और आप देखेंगे न्याय विकास के क्षेत्र में रेगुलेटिंग एक्ट 1773 अत्यधिक महत्वपूर्ण है। इसने इसने आपने देखा होगा कि बंगाल में एक सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की थी। और ये छोटे छोटे पॉइंट है, लेकिन आपको याद रखना चाहिए, क्योंकि आप देखेंगे कई बार ये क्वेश्चन पूछ लिया है कि बंगाल में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना किस एक्ट के तहत की गई थी, तो 1773 के। और इसका अधिकार क्षेत्र कलकत्ता रहा था और भारतीय और यूरोपियन सभी सभी मुकदमों की सुनवाई करता था और यदि दोनों पक्ष सहमत हों तो यह कलकत्ता के बाहर मुकदमों को की सुनवाई कर सकता था। और यह न्यायालय अंग्रेजी विधि के अधीन मामले मामले को सुनता था और इसकी भाषा अंग्रेजी होती थी। आज भी तो आप देखते हैं कि हमारे देश का जो सर्वोच्च न्यायालय है वह अधिकतर जो निर्णय होता है वो किसमें देता है, अंग्रेजी में ही देता है। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने वॉरेन हेस्टिंग्स द्वारा स्थापित न्यायपालिका के ढांचे को अत्यधिक व्यवस्थित करके भारत में एक सुदृढ़ न्याय प्रणाली की नींव डाली और न्याय न्यायालय व प्रशासन का पृथक्करण करने का ठोस प्रयास भी किया। और कॉर्नवालिस ने न्यायपालिका को पद को पद सौ सोपानिक क्रम में व्यवस्थित करके संपूर्ण ब्रिटिश शासित प्रदेश में एकरूपता एकरूपता स्थापित की। पद सोपानिक क्रम में सबसे निचले स्तर पर आप देखेंगे मुंसिफ मजिस्ट्रेट को रखा गया। यह भारतीय न्याय न्यायाधीश होता था और पचास रुपये तक के मुकदमे की सुनवाई कर सकता था ये। इसके ऊपर आप देखेंगे रजिस्ट्रार का न्यायालय था जो दो सौ रुपये तक के मामले की सुनवाई करता था और इसके न्याय, इसके न्यायाधीश यूरोपीय होते थे और इन न्यायालयों के विरुद्ध अपील जिला अथवा नगर अदालतों में होती थी। आज आप देखते हैं कि आप लोग सबसे स्थानीय न्यायालय में जाते हैं, फिर आप लोग जिला अदालत में जाते हैं, फिर आप लोग हाई कोर्ट जाते हैं, सुप्रीम कोर्ट जाते हैं। और इस ये व्यवस्था इसलिए की गई है कि एकाएक बोझ आप देखिए सुप्रीम कोर्ट पर ना पड़े। मान लीजिए हमारे देश में एक ही अदालत होती तो सभी लोग उसी के दरवाजे खटखटाते हैं। तो आप देखिए अभी जो इतने पेंडिंग सारे केस पड़े हुए, अगर वैसी व्यवस्था होती तो आप देखिए कि लाखों पेंडिंग पड़े होते, लोगों की ज़िंदगी निकल जाती केस अपना केस देखते देखते। और अभी भी आप देखिए कितने लोगों की आज भी न्यायपालिका पर प्रश्न चिन्ह खड़ा होता है कि इसमें आप देखिए जल्दी काम होना चाहिए, फास्ट ट्रैक का गठन होना चाहिए। क्योंकि आपने देखा होगा कि कई केस ऐसे हैं रहते हैं कि उनके जब सुनवाई होती है और अंतिम उनका जो निर्णय आता है और उसे जब तक वो निर्णय आता है तब तक वो 10 से 20 साल जेल काट चुका होता है और बाद में उससे कह दिया जाता है कि आपने कोई गलत काम नहीं किया है। आप देखिए उसकी तो ज़िंदगी का एक बड़ा हिस्सा चला गया ना।
और आज भी आप देखिए कि गरीब क्या रहता है कि आप देखिए गरीब क्या रहता है, गरीब मीडियम परिवार व्यवस्था नहीं कर पाते हैं, और अमीर आप देखते हैं कि उसकी सुनवाई दूसरे दिन चालू हो जाती है। और फिर आप देखेंगे जिला जिला अदालत, अदालतों से ऊपर प्रांतीय अदालत थी, उससे ऊपर सदर दीवानी, सदर निजामत अदालत होती थी जो कलकत्ता में स्थापित था। और कुछ मामलों के मामले मामलों में इसके विरुद्ध अपील इंग्लैंड स्थित प्रिवी प्रिवी काउंसिल में होती थी। कॉर्नवालिस की न्यायपालिका को इस प्रकार आप समझ सकते हैं किस तरह से। प्रिवी काउंसिल सबसे ऊपर आप देखिएगा सदर दीवानी निजामत, फिर आप देखिए प्रांतीय अदालतें, फिर जिला अदालतें, क्या जिला अदालतें, और फिर रजिस्ट्रार और मुंसिफ। सबसे नीचे मुंसिफ देखेंगे आप लोग, और सबसे ऊपर आप लोग देखेंगे प्रिवी काउंसिल, ठीक है। और कॉर्नवालिस ने न्याय न्यायिक संरचना के साथ ही कानून को भी संहिताबद्ध करने का कार्य किया और उसके द्वारा तैयार कर तैयार कराए गए कानून को कॉर्नवालिस संहिता कहा जाता है। क्या? कॉर्नवालिस संहिता कहा जाता है, नियम कहा जाता है। और यह संहिता शक्ति पृथक्करण सिद्धांत पर आधारित थी और कॉर्नवालिस कलेक्टरों के बड़े हुए कार्यों से चिंतित था और शक्ति पृथक्करण भी लागू करना चाहता था, यानी कि शक्ति का बंटवारा। उसने कलेक्टरों से न्यायिक व निजामत की शक्तियां ले ली थी और उसे जिला न्यायालयों को दे दी थी। और आप देखिए जब शक्तियों का पृथक्करण होगा, बंटवारा होगा, तो कोई किसी के क्षेत्र में आप देखिए अधिग्रहण नहीं करेगा, कोई किसी किसी की शक्तियों को छीनेगा भी नहीं। आगे चल के कॉर्नवालिस द्वारा किए गए प्रयास में थोड़ा परिवर्तन करके लॉर्ड विलियम बेंटिक ने कलेक्टरों को पुनः न्यायिक एवं निजामत कार्यों को वापस दे दिया। और इस समय तक न्यायालयों की भाषा फारसी होती थी और जिसके स्थान पर अब स्थानीय भाषाओं का को अपनाया गया। और अभी भी तो बात होती है कि जो भी फैसले आए वो स्थानीय भाषा में होना चाहिए, लोकल भाषा में होना चाहिए, हिंदी भाषा में होना चाहिए। और आप लोग देखें महावीर और गौतम बुद्ध के बारे में आप लोगों ने पढ़ा होगा, आप देखेंगे वो जो भी कब कहते थे अपने प्रवचन वचन कहा करते थे, भाषण देते थे एक तरह से, वो स्थानीय भाषा में देते थे कि आप देखिए कि उस निर्णय को लोग समझ पाए उनकी। अब आप देखिए कि कहीं हिंदी बोलने वाले हो, इंग्लिश बोलने लग जाइए आप लोग, उनके सिर से निकल जाएगा। लॉर्ड बेंटिक के समय दिल्ली और आधुनिक उत्तर प्रदेश के लिए पृथक एक पृथक सदर न्यायालय की स्थापना हुई, इलाहाबाद में किया गया था। और इसी समय 1833 में लॉर्ड मैकाले की अध्यक्षता में एक विधि आयोग की स्थापना भी की गई थी। एक क्वेश्चन भी कई बार पूछ लेता है 1833 में, और जिसका कार्य भारतीय न्यायालयों में मामलों के विचारण के लिए विधिक आधार प्रदान करना था। और आयोग द्वारा किए गए प्रयासों के परिणाम स्वरूप कालांतर में दीवानी संहिता अठारह सौ उनसठ, भारतीय दंड संहिता 1860, फौजदारी संहिता 1861 तैयार किए गए, जो आज भी कुछ संशोधन सहित बरकरार हैं। 1865 में एक परिवर्तन के तहत सर्वोच्च न्यायालय के साथ ही सदर न्यायालयों का विलय कलकत्ता, मुंबई, मद्रास स्थित उच्च न्यायालयों में कर दिया गया था। फिर आप देखेंगे 1935 के भारत शासन अधिनियम में संपूर्ण भारत, ब्रिटिश भारत एवं देशी रियासतों के लिए एक संघीय न्यायालय की व्यवस्था की गई और इस न्यायालय को आधुनिक भारत के सर्वोच्च न्यायालय के समान व्यापक शक्तियाँ दी गई हैं और जिसमें दीवानी फौजदारी मामलों की अपील, केंद्र राज्यों के मध्य उठने वाले विवादों की प्रारंभिक सुनवाई और परामर्श अधिकार सम्मिलित थे। हालाँकि इस न्यायालय को सर्वोच्च न्यायालय की संज्ञा नहीं दी जा सकती है क्योंकि इसके विरुद्ध कतिपय मामलों में अपील ब्रिटेन के पीवी काउंसिल में हो सकती थी, यानी कि इंग्लैंड में हो सकती थी। और ब्रिटिश शासन में स्थापित न्यायिक न्याय प्रणाली की एक मुख्य विशेषता यह थी कि प्रारंभिक अवस्था में भारतीय न्यायाधीश यूरोपियों के मुकदमे की सुनवाई नहीं कर सकते थे। यानी कि आप समझ रहे हैं कि भारतीय जो न्यायाधीश थे वो यूरोपीय अंग्रेजों की सुनवाई नहीं कर सकते थे और यूरोपीय लोगों को दीवानी एवं फौजदारी मामलों में कुछ विशेष अधिकार भी प्राप्त थे, यानी कि यहाँ भी भेदभाव आपको देखने को मिल जाएगा। किंतु धीरे धीरे यह यह विशेष अधिकार लगभग समाप्त हो गए और भारतीय न्यायाधीशों को यूरोपियों के मुकदमे की सुनवाई का अधिकार भी प्रदान कर दिया गया। अब भारतीय भी यूरोपियों की सुनवाई कर सकते थे वो लोग जो थे। और आप देखेंगे इस इस प्रकार भारत में विभिन्न गवर्नर जनरलों द्वारा किए गए सुधार और चार्टर एक्ट व भारत शासन अधिनियमों ने भारत में एकीकृत न्यायपालिका की आधुनिक व्यवस्था को जन्म दिया, जो कि पिछले भारतीय न्यायिक प्रणाली से अधिक तार्किक वैज्ञानिक सुदृढ़ थी। ब्रिटिशकालीन न्यायपालिका के दो पहलू थे, एक तो सकारात्मक, एक आप देखेंगे नकारात्मक। और वैसे भी आप सभी जानते हैं कि एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, उसी तरह हर काम की आप देखिए कुछ नकारात्मक, कुछ पॉजिटिव, कुछ नेगेटिव पॉइंट रहते हैं। और सकारात्मक पहलू की बात करें तो विधि के शासन की स्थापना की गई, पूरे देश में एक एक न्यायिक ढांचा तैयार किया गया, शासकों के व्यक्तिगत और धार्मिक कानूनों के स्थान पर संहिताबद्ध कानून को लागू किया गया, सरकारी अधिकारियों को न्यायालयों के प्रति जवाबदेही बनाया गया और शक्ति पृथक्करण की स्थापना की गई। और इसके नकारात्मक पॉइंट क्या रहे, नेगेटिव पॉइंट, न्याय व्यवस्था अत्यधिक जटिल, दुर-, दुरूह और खर्चीली बन गई और जिससे लोगों को समय पर न्याय मिलना असंभव बन गया और धनवान व्यक्ति अधिक फायदे में रहा। आम भारतीय के लिए यह एक नवीन व्यव-, नई व्यवस्था थी। और कालांतर में अंग्रेजों ने जमींदारों, साहूकारों के साथ मिलकर किसानों का जमकर शोषण किया और कतिपय मामलों में यूरोपियनों को, को विशेष अधिकार प्राप्त थे और भारतीय न्यायाधीशों उनके मुकदमे की सुनवाई नहीं कर सकते थे। और न्यायाधीश द्वारा भारतीय परिस्थितियों, परंपराओं, रीति रिवाजों से परिचित न होने के कारण कई बार न्याय अधिक औपचारिक हो जाते थे। और एक बात और आपको बता दूँ, इन पॉइंटों को आप लोगों को नोट कर लेना है, अपने पास रख लेना है। इस तरह के पॉइंट आपको इंटरव्यू में भी, मुख्य परीक्षा में भी पूछ लेता है। और मान लीजिए आप लोग देखिए कई, इसीलिए बोल रहा हूँ मुख्य परीक्षा के लिए काफ़ी अच्छे पॉइंट यहाँ से मिलेंगे आप लोगों को। अब बात करते हैं हम लोग भारत में जो सिविल सेवा परीक्षा, और मुझे लगता है कि आप में से कई लोग सिविल सेवा परीक्षा UPSC की तैयारी कर रहे होंगे, तो इसी की बात हो रही है।
भारत में ब्रिटिश शासन की स्थापना के समय कंपनी द्वारा जो नियुक्ति की गई वह लूट पद्धति पर आधारित था, जो योग्यता आधारित प्रशासकीय सेवा के विकास में बाधा थी। जैसे जैसे सरकार के कार्य बढ़े, एक कर्मचारी अन्य गतिविधियों जैसे व्यापार करना, उपहार लेना आदि में लिप्त होने लगे और जिससे कंपनी द्वारा स्थापित प्रशासन में भ्रष्टाचार अत्यधिक बढ़ गया। अब आप देखिए कि वो अंग्रेज वहां से आए हुए थे अधिकारी बनकर, वो भी अब यहाँ व्यापार करने लगे। आप देखिए रिश्वत कमाने लगे, भ्रष्टाचार करने लगे। कंपनी के बढ़े हुए कार्यों तथा प्रशासन में बढ़ रहे भ्रष्टाचार को ध्यान में रखते हुए लॉर्ड क्लाइव ने कंपनी के अधीन सेवाओं को दो भागों में विभाजित कर दिया। एक था कैविनेटेड अनुबद्ध सेवाएं और एक था मक्के वेंटेड प्रतिज्ञाबद्ध सेवा। और उसने कंपनी के असैनिक कर्मचारियों को बाध्य किया कि वे एक प्रतिज्ञापत्र भरें जिसमें उनकी सेवा की शर्तें, निजी व्यापार न करना, घूस या उपहार लेने आदि नियमों का उल्लेख किया गया था। यानी कि कहने का मतलब एक शर्त उनने मनवा ली कि आप ये गलत काम नहीं करेंगे। कंपनी के असैनिक कर्मचारियों को प्रतिज्ञाबद्ध या फिर मक्के मक्के वेंटर वेंटर नागरिक सेवा नाम दिया गया इन्हें। तो ये भी आप लोग। और क्लाइव के सुधारों के पश्चात भी स्थिति लगभग शोचनीय ही बनी रही। पहली बार वॉरेन हेस्टिंग ने कलेक्टर की नियुक्ति की, जिसका मुख्य कार्य भू राजस्व एवं नियंत्रण था। जो आज आप लोग कलेक्टर नाम सुनते हैं ना, उसका पहले काम क्या हुआ करता था? भू राजस्व एकत्र करना, भू राजस्व इकट्ठा करना हुआ करता था। फिर आप देखेंगे इसके अलावा इन्हें कुछ प्रशासनीय उत्तरदायित्व भी सौंपा गया और इसी बीच जिला जिलाधीश के पद को सृजित किया गया, यानी कि बनाया गया। कॉर्नवालिस सत्रह सौ छियासी से तिरानवे ने प्रशासन को और मजबूत आधार प्रदान करने के लिए प्रशासनिक सेवाओं में निम्नलिखित परिवर्तन किया, जिसका उद्देश्य उद्देश्य नागरिक सेवाओं में कुशलता लाना था। क्या था? कुशलता लाना था। कर्मचारियों के व्यापार करने पर पाबंदी लगा दी इसने कि अब कर्मचारी व्यापार नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आप व्यापार करेंगे तो आप देखिए फिर से भ्रष्टाचार ये होगा। कर्मचारियों के वेतन में वृद्धि की गई और वेतन में वृद्धि इसलिए की गई कि कम से कम इसका वेतन बढ़ जाएगा, इसे ज़्यादा पैसा मिलने लगेगा तो बाकी जो भ्रष्टाचार है वो कम कर देगा। पदोन्नति के लिए वरिष्ठता सिद्धांत को मान्यता दी गई कि आप देखिए अगर कोई अच्छा काम करता है वरिष्ठ मतलब उसे और अच्छी स्थिति पर पहुंचाया जा सकता है। अधिकारियों के लिए रिश्वत व उपहार लेने पर प्रतिबंध लगा दिया गया कि अब जो अधिकारी हैं वो रिश्वत नहीं ले सकते हैं और उपहार ही नहीं भी नहीं ले सकते हैं, गिफ्ट नहीं ले सकते हैं। उपहार का मतलब समझ लीजिए, मान लीजिए आप ना तर वरना वही यही कहते कि रिश्वत थोड़ी थी, ये तो उन्होंने गिफ्ट दिया हुआ है हमें, तो उस उन गिफ्ट पर भी एक तरह से क्या लगा दिया गया, प्रतिबंध लगा दिया गया।
कॉर्नवालिस के बाद वेलेजली ने सत्रह सौ अंठानवे से 1906 लोक सेवाओं के प्रशिक्षण पर अधिक ध्यान दिया। किसने? वेलेजली ने। और उसके, उसने इसके लिए 1800 में फोर्ट विलियम में एक कॉलेज की स्थापना की, जिसे फोर्ट विलियम कॉलेज कहा। कहाँ? ये आप जरूर याद रखिएगा, अठारह सन 1800 में फोर्ट विलियम में एक कॉलेज की स्थापना की थी जिसे फोर्ट विलियम कॉलेज कहा गया था। किंतु बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स डायरेक्टर्स बेटन ने इसे बंद करके 1806 में हेलबरी कॉलेज की स्थापना की, जिसमें चयनित अभ्यर्थियों को दो वर्ष का प्रशिक्षण देने के बाद भारत भेजा जाता था। मसूरी जाते हैं ना आप लोग, लवासना जाते हैं ना, उसी की बात हो रही है। 1833 के चार्टर एक्ट में घोषणा की गई कि भविष्य में सभी नियुक्ति प्रतियोगी परीक्षाओं के आधार पर होंगी, इसमें सभी लोग बिना किसी भेदभाव के बैठ सकेंगे। जो आज के समय में आप लोग देख रहे हैं ना, इसी की बात हो रही है। अठारह के चार्टर एक्ट में एक घोषणा कर दी गई कि आने वाले भविष्य में जो भी परीक्षाएँ, जो भी नियुक्तियाँ होंगी, वो प्रतियोगी परीक्षाओं के आधार पर होगी, इसमें कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। और इसके साथ ही बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की नियुक्ति संबंधी अधिकार समाप्त हो गया और अठारह सौ तिरपन में इसी प्रकार की घोषणा की हुई, किंतु इसे क्रियान्वित नहीं किया गया। घोषणा तो कर दी गई लेकिन इसे क्रियान्वित कार्य में नहीं लाया गया। और इस दिशा में अठारह सौ चौवन का वर्ष महत्वपूर्ण है, जबकि जबकि लॉर्ड मैकाले की अध्यक्षता में सिविल सेवा समिति का गठन किया गया है। जरूर इसे याद रखिएगा। इस समिति ने भारतीय नागरिक सेवा के लिए जो सिफारिश की वह आज भी भारतीय प्रशासनिक सेवा की आधारशिला है। और अठारह सौ अंठावन में ब्रिटिश सम्राज्ञी ने अपने घोषणा पत्र में अठारह सौ तैंतीस अठारह सौ तिरपन के प्रावधानों को भी दोहराया। इसके पश्चात डिप्टी कलेक्टर का पद सृजित किया। PCS की तैयारी कर रहे होंगे तो आपको मालूम होगा कि डिप्टी कलेक्टर क्या होता है। सिविल सेवाओं परि, सेवाओं में परीक्षा के बैठने की आयु प्रारंभ में तेईस साल थी, तेईस थी, और जिसे 1860, छियासठ और 78 में 22, 21, 19 वर्ष कर दिया गया। और इसके पीछे उद्देश्य यह था कि भारतीयों को इस सेवा में आने से रोका जाए, भारत इस से इस परीक्षा में शामिल ना हो पाए, इनका यही उद्देश्य था। अब 19 साल में आप देखिए 21 साल कर दी गई, पहले 23 थी फिर 22 कर दी गई, उन्नीस अठारह सौ साठ में, अठारह सौ छियासठ में 21 कर दी गई और अठारह सौ अठहत्तर में इसे 19 वर्ष कर दिया गया। यानी कि सीधी सी बात, उनका उद्देश्य था भारतीयों को रोकना, उसे कोई भी हथकंडे अपनाए। अठारह सौ अठहत्तर से उन्यासी में लॉर्ड लिटन ने वैधानिक सिविल सेवा की योजना प्रस्तुत की। इस योजना के अनुसार प्रशासन की एक छठवीं अनुबद्ध पद पर उच्च कुल के भारतीयों से भरे जाने थे और इन पदों के लिए प्रांतीय सरकारें सिफारिश करेंगी और वायसराय एवं भारत सचिव की अनुमति के पश्चात नियुक्ति कर दी जाएँगी और इनकी पदवी और वेतन संकलित सेवा से कम होता था, किंतु यह व्यवस्था असफल हो गई और आठ वर्ष पश्चात इसे समाप्त भी कर दिया गया। क्या कर दिया गया? समाप्त भी कर दिया गया। तो ये भी रही।
आगे देखेंगे आप लोग क्या देखेंगे कि इसी बीच जैसे जैसे राष्ट्रीय चेतना का विस्तार हुआ, यानी कि लोग जागरूक हुए, वैसे वैसे प्रारंभिक राष्ट्रवादियों द्वारा सिविल सेवा के भारतीकरण की मांग बढ़ती गई और भारतीयों व कांग्रेस द्वारा सेवाओं के भारतीकरण की की जा रही मांग को ध्यान में रखते हुए लॉर्ड डफरिन ने, किसने? लॉर्ड डफरिन ने 1886 में ऐसी एचिसन कमेटी की नियुक्ति की थी। एचिसन कमेटी की नियुक्ति कब हुई? 1886 में। और जो कांग्रेस है इसकी स्थापना कब हुई थी ये आप सभी जानते हैं कि 1885 में। एचिसन आयोग ने क्या सिफारिशें की थी? सेवाओं को भारतीय सिविल सेवा, प्रांतीय सेवा और अधीनस्थ सेवा नाम तीन वर्गों में विभाजित किया गया है। और भारतीय सिविल सेवा की परीक्षा इंग्लैंड में हो और इसमें भारतीय व यूरोपीय दोनों ही बैठ सकें, शेष दोनों सेवाओं की परीक्षा भारत में हो और इसमें भारतीय ही हो और सिविल सेवा की आयु बढ़ाकर 23 वर्ष कर दिया जाए, एक एचिसन आयोग ने सिफारिश की थी। आयोग ने भारत व इंग्लैंड में एकमात्र परीक्षा आयोजित करने का विरोध किया और 1912 में आप देखेंगे लोक सेवाओं के प्रश्न पर विचार करने के लिए लिन के लिए इस्लिंगटन आयोग गठित किया गया और इस आयोग ने 1917 में रिपोर्ट प्रस्तुत की और जिसे सरकार ने स्वीकार कर लिया गया। 1919 के भारत शासन अधिनियम में इसका प्रावधान भी किया जो इस तरह है। क्या नागरिक सेवा की परीक्षा भारत इंग्लैंड में एक साथ आयोजित किया जाए। भारतीय नागरिक सेवा में भारतीयों की संख्या बढ़ाने के लिए प्रारंभ में वरिष्ठ पदों पर में से एक तिहाई पदों के लिए भर्ती भारत में की जाए और प्रति वर्ष इसमें एक प्रतिशत भारतीयों की संख्या बढ़ाई जाए और आईसीएस अधिकारियों के वेतन, पेंशन और समुद्र पारीय भत्तों में वृद्धि की जाए, बढ़ोतरी की जाए। एक लोक सेवा आयोग की स्थापना की जाए, ये भी बात की गई थी। और उच्च लोक सेवाओं में सुधार के लिए उन्नीस पुनः 1924 में लॉर्ड ली की अध्यक्षता में एक शाही आयोग का गठन हुआ, इसलिए ली आयोग भी कहते हैं। और ली आयोग आप देखिए, ली आयोग की सिफारिश पर ही कहते हैं कि लोक सेवा आयोग का गठन हुआ था 1926 में। ली आयोग की सिफारिश की बात करें तो एक लोक सेवा आयोग का गठन किया जाए जिससे जिसके दो कार्य हों, लोक सेवाओं के लिए भर्ती करना और योग्यताओं का निर्धारण करना। लोक सेवाओं की सुरक्षा और अनुशासनात्मक नियंत्रण की बात की गई। और लोक सेवाओं में तीन भागों में विभाजित की जाए, अखिल भारतीय सेवा, हस्तांतरित सेवा व केंद्रीय सेवा। 1926 में आप सभी जानते हैं कि लोक सेवा आयोग का गठन कर दिया गया और 1935 के भारत शासन अधिनियम ने केंद्रीय स्तर पर एक अखिल भारतीय सेवा तथा राज्यों प्रांतों के लिए प्रांतीय लोक सेवा आयोगों की स्थापना का प्रावधान भी किया गया। और अधिनियम ने अपनी नागरिक सेवा व चिकित्सा सेवा के अतिरिक्त अन्य सेवाओं को भारतीय सचिव के अधिकार क्षेत्र में निका, से निकाल दिया और इस पर गवर्नर जनरल का नियंत्रण स्थापित हो गया। क्या हो गया? नियंत्रण स्थापित हो गया।
स्वतंत्रता के समय इन सेवाओं को बनाए रखने की गारंटी दी गई और किंतु आज़ादी के बाद यूरोपीय अधिकारियों और मुस्लिम अधिकारी क्रमशः यूरोप व पाकिस्तान चले गए और जिसके परिणामस्वरूप भारत में अधिकारियों की कमी हो गई और रिक्त पदों पर भर्ती के लिए विशेष भर्ती मंडल की स्थापना करके भर्तियां की गई। और 26 जनवरी 1950 को जब संविधान लागू हुआ हमारा तो भर्ती मंडलों को समाप्त कर दिया गया और आज़ादी के बाद भारतीय नागरिक सेवा को तो बनाए रखा गया, किंतु उसका नाम बदलकर अखिल भारतीय सेवा I S, I P S, I F S कर दिया गया। और इनके भर्ती योग्यताओं के निर्धारण के लिए एक संवैधानिक संस्था संघ लोक सेवा आयोग का गठन किया गया है। तो UPSC के बारे में आप लोग जानते होंगे, हमारे देश में आप लोग तैयारी भी करते हैं और एक कठिन परीक्षाओं में से एक माना जाता है किसे, संघ लोक सेवा आयोग को, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन को। और हर साल आप देखते हैं कि एग्जाम भी करवाता रहता है। और इसकी अगर हम लोग बात करें तो अभी आप सभी जानते हैं कि 1 अक्टूबर 1926 में कहते हैं इसकी स्थापना हुई। और इसके वर्तमान स्वरूप की बात करें तो आप सभी को मालूम होगा कि इसकी कब आया, 26 जनवरी 1950 को। तो ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए मुझे लगता है इसके बारे में, क्योंकि इसकी तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग क्या करते हैं, कौन मालूम होना चाहिए क्या। और आर्टिकल 315 से 323 तक आप लोग देखते हैं ना, ये UPSC के बारे में ही यहाँ बात की गई है, स्टेट PCS के बारे में बात की गई है, तो ज़रूर आप लोग याद रखना चाहिए इसके बारे में। अगर हम लोग पुलिस प्रशासन की बात करें तो भारत में अंग्रेजी राज्य का मुख्य उद्देश्य औपनिवेशिक शासन को मजबूत करना था और इसके लिए आप देखेंगे एक पुलिस तंत्र की जरूरत पड़ी और स्थापना की आवश्यकता पड़ी। और इस दिशा में सर्वप्रथम स्थान ध्यान किसने दिया, लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। कब? 1791 में। और उसने कानून एवं व्यवस्था की स्थापना के लिए पुलिस बल को एक मजबूत आधार प्रदान किया और पुरानी पुलिस, पुलिस का आधुनिकीकरण करते हुए उसने जिले को 400 मील के क्षेत्र में विभाजित किया और जिले के अंतर्गत अनेक थाने स्थापित किए और प्रत्येक थाने को एक दरोगा के अधीन रखा गया और उसकी सहायता के लिए पुलिस कर्मचारी नियुक्त किए गए और प्रत्येक जिले, जिले को पुलिस अधीक्षक, पुलिस अधीक्षक के अधीन रखा गया और जो जिले का सबसे बड़ा अधिकारी होता था। ग्रामीण क्षेत्रों में जमींदारों के पुलिस संबंधी अधिकार समाप्त कर दिए गए और पुलिस कर्मचारियों में तत्परता और ईमानदारी लाने के लिए उनके वेतन बढ़ा दिए गए और उनके लिए अतिरिक्त पुरस्कारों की भी व्यवस्था की गई। फिर आप देखेंगे 1808 में प्रत्येक डिवीजन के लिए एसपी की नियुक्ति की गई और अठारह सौ उनतीस में विलियम बेंटिंक ने पुलिस अधीक्षक के पद को समाप्त कर दिया और प्रत्येक जिले के कलेक्टर या दंडाधिकारी मजिस्ट्रेट को पुलिस विभाग का प्रमुख बना दिया गया। मंडल के राजस्व आयुक्त को पुलिस अधीक्षक के पद का दायित्व दिया गया, किंतु इससे जिले के पुलिस बल का संगठन अत्य-, अत्यधिक दुर्लभ हो गया और कलेक्टर, कलेक्टर के कार्य भी अत्यधिक बढ़ गए। और परिणाम स्वरूप सर्वप्रथम प्रेसिडेंसी नगरों बंबई, कलकत्ता, मद्रास में जिला दंडाधिकारी और कलेक्टरों के कार्यों को पृथक किया गया।
और किंतु शेष स्थानों पर आप देखेंगे वही व्यवस्था लागू लागू रही। पुलिस की संरचना, कार्यप्रणाली और कलेक्टर व जिला कलेक्टर व जिला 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 दंडाधिकारी के संबंधों की व्यवस्था करने के के निमित्त 1860 में पुलिस आयोग की नियुक्ति की गई और आयोग की सिफारिश पर 1861 में भारतीय पुलिस अधिनियम पारित हुआ और इसके अनुसार जिला दंडाधिकारियों के सहयोगी के रूप में पुलिस अधीक्षक को नियुक्त किया गया और जिले से ऊपर रेंज बनाया गया जिसमें उप महानिरीक्षक को पद स्थापित किया गया और प्रत्येक प्रांत के पुलिस प्रमुख को पुलिस महानिदेशक की संज्ञा दी गई। 1902 में स्थापित पुलिस सुधार आयोग की अनुशंसा पर पुलिस अधीक्षक का नया पद बनाया गया और इस प्रकार भारतीय पुलिस अधिनियम 1861 में प्रांतीय स्तर पर शीर्ष से नीचे स्तर पर पुलिस की एक संरचना निर्मित की जो आज भी आप लोगों को देखने को मिलेगी। और इस अधिनियम ने जिला पुलिस को जिलाधिकारी के सामान्य नियंत्रण में पुलिस अधीक्षक के अधीन गठित किया और अंग्रेजी शासन के अधीन पुलिस प्रशासन की विशेषताएँ निम्न थी। कौन-कौन सी थी इन्हें भी जान लीजिएगा। और आप देखिए पुलिस व्यवस्था का, पुलिस प्रशासन की स्थापना करने का उद्देश्य यही था कि आप देखिए कि सभी स्तर पर एक तरह से निगरानी रखी जाए और जो आप देखिए कि आवाजें उठ रही थी, आप समझ रहे हैं इनके खिलाफ, उन आवाजों को दबाया जाए। और आप देखिए कि जो आंदोलन चल रहे थे, जो विद्रोह हो रहे थे, उन्हें भी दबाकर रखा जाए। देखिए अंग्रेजों ने अपने मतलब के लिए पुलिस व्यवस्था की स्थापना की थी। ग्रामीण क्षेत्रों से प्रांतीय स्तर पर एकीकृत पुलिस ढांचा स्थापित किया गया, किंतु केंद्रीय स्तर पर ऐसा कोई संगठन स्थापित नहीं किया गया। पुलिस एवं सेना का अलगाव किया गया और पुलिस एवं सामान्य प्रशासक को अलग-अलग प्रशासन को अलग-अलग किया गया और किंतु फिर भी पुलिस पर सामान्य प्रशासन का नियंत्रण स्थापित किया गया। पुलिस प्रशासन का प्रमुख कार्य कानून व्यवस्था स्थापित करना था। क्या कानून बना रहे, उनका काम अच्छे से होता रहे, उन्हें कोई प्रॉब्लम ना हो, यही उनका उद्देश्य था। फिर बात होती है सेना की। तो किसी भी देश की सीमाओं की सुरक्षा और विदेशी आक्रमण से रक्षा में सेना की प्रमुख भूमिका होती है। आज भी आप देखिए वर्तमान में आप देखते हैं कि आपके राज्यों में पुलिस व्यवस्था देख लेते हैं, लेकिन बॉर्डर भी तो है। आप देखिए हमारा बॉर्डर पाकिस्तान से लगता है अभी वर्तमान में, आप देखिए अफगानिस्तान से लगता है, चाइना से लगता है, नेपाल से लगता है, बांग्लादेश से लगता है, भूटान से, म्यांमार से। तो इनकी सुरक्षा के लिए सेना भी तो चाहिए होती है। और आप देखते हैं कि हमारी सेना व्यवस्था है। तो एक सशक्त सेना के अभाव में आंतरिक शासन को सुचारू रूप से नहीं चलाया जा सकता है। भारत में अंग्रेजों का मुख्य उद्देश्य न केवल अपने उपनिवेश की सुरक्षा था, बल्कि उनके उसमें सदैव विस्तार करना भी था। और यह सब एक व्यवस्थित और सुदृढ़ सैन्य व्यवस्था से भी संभव हो सका। यानी कि आप देखिए कि उनका भारत में शासन हो चुका है या भारत के किसी भाग में शासन हो चुका है, तो वो सेना इसलिए भी तो रखते थे कि आप देखिए उनके साम्राज्य का विस्तार हो और नए नए राज्यों को वो शामिल करें अपने क्षेत्र में।
भारत में अंग्रेजी राज्य की स्थापना के समय से ही भारतीयों को सेना में भर्ती दी गई और किंतु उन्हें ऊंचे पद पर नहीं, ऊंचे पद नहीं दिए गए। यानी कि आप देखिए हमारे ही लोगों को शामिल कर रहे हैं सेना में और हमारे ही लोगों के खिलाफ उन्हें उनका उपयोग भी कर रहे हैं। लेकिन हमारे देश के जो नागरिक थे उन्हें बड़े पद नहीं दिए जाते थे। हवलदार से ऊपर का सदैव जो यूरोपियों द्वारा ही भरा जाता था। यानी कि हवलदार से ऊपर का जो पद था ना वो यूरोपीय अंग्रेजों के अंग्रेज ही उसमें शामिल होते थे। भारतीय सैनिकों को वेतन और भत्ते भी यूरोपियों की अपेक्षा कम दिए जाते थे। तो ये भी आप देखें आगा आगे आकर विस्फोट होगा, क्योंकि आप सभी जान रहे हैं कि यहाँ भी भेदभाव किया जा रहा है। अंग्रेजों आप देखिए उनके अगर कोई पुलिस व्यवस्था सेना में भर्ती है तो उन्हें अधिक वेतन दी जा रही है, हमारे लोगों को कम वेतन दी जा रही है भारतीयों को। खान पान सहन रहन सहन और व्यवहार में भारतीयों के साथ भेदभाव सामान्य व्यवहार में था, जबकि भारतीय सैनिकों को यूरोपीय सैनिकों की अपेक्षा कठिन काम की दिए जाते थे। उन्हें भारत के बाहर लड़ाइयों में भी ले जाया जाता था और इन इस कमियों के कारण अठारह सौ सत्तावन में भारतीय सैनिकों ने विद्रोह कर दिया और तब बढ़ चढ़कर उसमें भाग लिया। और 10 मई अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह ने अंग्रेजी राज्य की नींव हिला दी और सर जॉन लॉरेंस ने इस विद्रोह के लिए बंगाल सैनिक सेवा में मातृत्व भाव समांगीकरण को उत्तरदायी बताया माना और इसलिए विद्रोह के पश्चात भारतीय सेना का गठन इस प्रकार किया गया जिसमें इन दोषों को दूर किया जा सके। और आप देखेंगे इसके लिए यूरोपीय सेना को सेना को पिति तुलन और भारतीय सेना का जातीय आधार पर विभाजन किया गया और इसी प्रकार सैनिकों में प्रादेशिक निष्ठा की भावना बढ़ाने और राष्ट्र भावना को हतोत्साहित करने के लिए सेना को बंगाल, गोरखा, सिख, राजपूत, मराठा, गढ़वाल, बलोच, कुमार, कुमा, कुमाऊं रेजिमेंटों में पुनर्गठित किया गया और जिन जिन प्रदेशों के लोगों ने विद्रोह में भाग लिया था वहां से सैनिक भर्ती बंद कर दी गई और उन प्रदेशों में विकास योजनाएं भी लागू नहीं की गई और इसके इसके अतिरिक्त अन्य परिवर्तन भी देखने को मिले। यानी कि आप देखिए कि फूट डालो राजकरे राजकरो की नीति यहाँ भी उन्होंने अपनाई। और यूरोपीय सेना को ब्रिटिश सेना में मिला दिया गया और मिला दिया गया। बंगाल बंगाल, बंबई, मद्रास के तोपखानों को शाही तोपखाना एवं शाही इंजीनियरों इंजीनियरों में मिला दिया गया। अंग्रेजी सेना के पदाधिकारियों और सैनिक भारत में सेवा करने एवं अनुभव प्राप्त करने के लिए नियमित रूप से भेजे जाने लगे। यूरोपीय सैनिकों की संख्या बढ़ा दी गई और भारतीय सैनिकों की संख्या कम कर दी गई। यानी कि अब आप देखिए उन्हें भारतीयों पर कम, एक बार वो कहते हैं ना कि दूध का जला छाछ को भी फूंक फूंक कर पीता है, तो उन्होंने भी यही किया कि आप देखिए कि भारतीय सैनिकों की संख्या कम कर दी गई, यूरोपीय अंग्रेजी सैनिकों की संख्या बढ़ा दी गई। यूरोपीय और भाई भारतीय सैनिकों के अनुपात की बात करें तो बंगाल में एक अनुपात दो और मद्रास में आप देखेंगे, बंबई में देखेंगे तो एक अनुपात तीन रखा गया है इनका, ठीक है। और आपको देखने को मिलेगा कि सा, सामरिक दृष्टिकोण के कुछ विभागों जैसे तोपखाना, सिग्नल्स में भारतीयों की संख्या में अत्यधिक कमी कर दी गई।
और इन नवीन पुनर्गठन के फलस्वरूप सेना में भारतीय एवं यूरोपियों के प्रतितुलन में को स्थापित किया गया, उसे आगे तक जारी रखा गया। सेना के इस पुनर्गठन ने सैनिक खर्च केंद्रीय और प्रांतीय सरकारों की कुल आय की 25 से 30 प्रतिशत तक हो गया, जबकि उसी समय ग्रेट ब्रिटेन अपनी आय का 22 प्रतिशत खर्च करता था। और इससे अत्यधिक रक्षा व्यय के कारण भारत सरकार को ऋण लेना पड़ा और जिसका भारत की अर्थव्यवस्था पर विपरीत प्रभाव पड़ा। हमारा कोई लेना ही देना नहीं है और आप देखिए कि हम कर्ज में फंसते जा रहे हैं। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने ने भारत में पूर्व भारत में पूर्व में स्थापित न्यायिक ढांचे को एक सुदृढ़ आधार प्रदान किया, उसे न्यायालय व प्रशासन का पृथक्करण करने का ठोस प्रयास किया। किसने? लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। कॉर्नवालिस ने न्यायपालिका को, को पद सोपानिक क्रम में व्यवस्थित करके संपूर्ण ब्रिटिश शासित प्रदेशों में एकरूपता स्थापित की और कॉर्नवालिस ने कानूनों को संहिताबद्ध करने का कार्य भी किया और उसके द्वारा तैयार कराए गए कानून को कॉर्नवालिस संहिता कहा जाता है। यह संहिता शक्ति पृथक्करण सिद्धांत पर आधारित था, यानी कि शक्ति का बंटवारा। ठीक है, 1833 में लॉर्ड मैकाले की अध्यक्षता में एक विधि आयोग की स्थापना की गई थी। कब? 1833 में लॉर्ड मैकाले की। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। आप देखेंगे कि 1935 में कि भारत शासन अधिनियम में संपूर्ण भारत के लिए एक संघीय न्यायालय की की व्यवस्था की गई और कॉर्नवालिस को भारत में सिविल सेवा का जनक भी माना जाता है। ये भी जरूर आप लोग याद रखिएगा। कॉर्नवालिस को भारत में सिविल सेवा का जनक माना जाता है। पहली बार वॉरेन हेस्टिंग ने कलेक्टर की नियुक्ति की थी, जिसका मुख्य कार्य भू राजस्व का एक एकत्रण कर, एक मतलब एकत्रित करना था। उन्नीस सौ अठारह सौ चौवन में लॉर्ड मैकाले की अध्यक्षता में सिविल सेवा समिति की स्थापना की गई थी। 1926 में ली आयोग की सिफारिश पर UPSC यानी कि लोक सेवा आयोग का गठन किया गया था। 1935 के भारत शासन अधिनियम में केंद्रीय स्तर पर एक अखिल भारतीय सेवा और राज्य प्रांतों के लिए प्रांतीय लोक सेवा आयोग की स्थापना का प्रावधान भी किया गया था। और सुदृढ़ पुलिस पुलिस प्रणाली की स्थापना की तरफ सर्वप्रथम ध्यान कॉर्नवालिस ने सत्रह सौ इक्यानवे में दिया था। पुलिस की संरचना, कार्यप्रणाली, संबंधों आदि की व्यवस्था करने के निमित्त 1860 में पुलिस आयोग की नियुक्ति की गई थी। एक बात और आप लोग याद रखिएगा, ये छोटे-छोटे पॉइंट आपके प्रीलिम्स में काफी पूछ लेता है, तो उसके लिए जरूर आप लोग याद रखिएगा। अब शिक्षा की बात कर लेते हैं। शिक्षा का विकास भी हुआ, किस तरह से हुआ? तो आप देखेंगे शिक्षा, इन्होंने अपने हित के लिए शिक्षा का विकास भी किया, लेकिन उसका फायदा आप देखिए कि कहते हैं ना वो एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, तो उसका फायदा भारतीयों को भी मिला, भारतीयों में भी जागरूकता आई। शिक्षा अनवरत व सतत चलने वाली प्रक्रिया है। शिक्षा हमारे जीवन से जुड़ी हुई एक सार्थक क्रिया है और यह मनुष्य को सम्मानपूर्वक जीवन निर्वाह करने तथा आत्मनिर्भर होने की ओर प्रेरित करती है। और भारत में शिक्षा के प्रति आज़ादी के पूर्व व स्वाधीनता के पश्चात भी बहुत चिंतन किया गया और शिक्षा के मूलभूत ढांचे की समीक्षा करके इसे उपयोगी बनाने के लिए समय-समय पर विभिन्न आयोग गठित किए गए। शिक्षा में सुधार के लिए, शिक्षा पर आप देखिए अपनी राय देने के लिए मुगलों के पतन के साथ भारत में हिंदू और मुस्लिम शिक्षा केंद्र भी लुप्त प्राय हो गए। पहले आप देखते थे कि हिंदुओं में हिंदू रीति रिवाजों से मंदिरों में आप देखते थे कि क्या होती थी, शिक्षा दी जाती थी, मस्जिदों में शिक्षा दी जाती थी। और देश में व्याप्त राजनीतिक अनिश्चितता की की स्थिति ने शिक्षा के प्रचार प्रसार को व्यापक क्षति पहुंचाई और कंपनी के कंपनी के शासनकाल में ब्रितानी परंपरा अनुसार विद्या का भार निजी हाथों में रहने दिया गया। कंपनी की सरकार ने पूर्वी विद्या या प्राच्य विद्या के प्रसार के लिए कुछ निरुत्साह से प्रयत्न किए, यानी कि आप देखिए कि पूर्वी शिक्षा की बात हो रही है। और सत्रह सौ इक्यासी में वॉरेन हेस्टिंग ने कलकत्ता मदरसा स्थापित किया और जिसमें फारसी और अरबी के अध्ययन की सुविधा दी गई थी। सत्रह सौ इक्यानवे में डंकन बनारस के ब्रिटिश रेजिडेंट के सुप्रयासों से बनारस में एक संस्कृत कॉलेज खोला गया, जिसका उद्देश्य था हिंदुओं के धर्म, साहित्य और कानून का अध्ययन और प्रसार करना था। और सन 1800 में आप देखेंगे लॉर्ड वेलेजली ने कंपनी के असैनिक अधिकारियों की शिक्षा के लिए फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की। राजा राम मोहन राय ने कलकत्ता मदरसे व बनारस संस्कृत कॉलेज खोलने की सरकार के प्रयासों की कटु आलोचना की और उसका विचार, उनका विचार था कि संस्कृत विद्या से विद्यार्थियों को केवल आत्म अध्यात्मवाद का ज्ञान होगा, जो कि व्यवहारिक रूप से अधिक उपयोगी नहीं होगा। और वे पश्चिम के आधुनिक विज्ञान व तर्कवाद का प्रसार करने वाली शिक्षा के हिमायती थे और भारतीयों में वैज्ञानिक मानसिकता को जन्म देगी जो। और आप देखिए कि भारतीयों में अगर वैज्ञानिक मानसिकता को जन्म देती है और जागरूक होते हैं तो वो आगे की लड़ाई भी लड़ सकते थे। सत्रह सौ अठहत्तर में हेस्टिंग्स ने के सहयोगी सर विलियम जॉ, जॉन्स ने एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना की और जिसने प्राचीन भारतीय इतिहास और संस्कृति के अध्ययन हेतु महत्वपूर्ण प्रयास किए। ठीक है, और अंग्रेज धर्म प्रचारक ईसाई मिशनरियों ने भारत में शिक्षा के प्रसार हेतु श्री रामपुर कलकत्ता को अपना केंद्र बनाया और बाइबल का 26 भाषाओं में अनुवाद भी किया। और इनका एक और उद्देश्य था कि यहाँ के लोगों को समझा जा सके, इनके, इनको जागरूक किया जा सके, अपने हिसाब से शिक्षा दी जा सके कि आगे चल के इनका उपयोग किया जा सके। और इसीलिए आप देखें कि अपने यहाँ की शिक्षा को थोप रहे थे। डेविड हेयर नामक एक अंग्रेज ने 1820 में कलकत्ता में बिशप कॉलेज की स्थापना की। राजा राम मोहन राय, डेविड हेयर और सर हायर्ड ईस्ट ने मिलकर कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की स्थापना की, जो कला, कलांतर में प्रेसिडेंसी कॉलेज बना। और ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा भारत में शिक्षा के क्षेत्र में वास्तविक प्रयास 1813 में किया गया और 1813 के चार्टर एक्ट में गवर्नर जनरल को अधिकार दिया गया, वह एक लाख रुपए साहित्य के पुनरुद्धार और उन्नति के लिए खर्च करे। एक क्वेश्चन कई बार पूछ लिया है कि शिक्षा पर एक लाख रुपए खर्च करने की बात किस एक्ट में की गई थी, तो 1813 के एक्ट में।
फिर आप देखेंगे मैकाले का शिक्षा शिक्षा सिद्धांत क्या करता है, यह 1835 की बात है। तत्कालीन लोक सेवा की सामान्य समिति में 10 सदस्य थे और यह समिति दो गुटों में विभाजित थी। एक गुट था प्राच्य विद्या समर्थक था जिसमें नेता एच टी प्रिंसेप थे, और दूसरी ओर आंग्ल गुट था जो अंग्रेजी अंग्रेजी को शिक्षा के माध्यम के रूप में समर्थन देता था। और 2 फरवरी 1835 को लॉर्ड मैकाले ने अपना पक्ष कार्यकारिणी परिषद के सम्मुख रखा और मैकाले ने भार ने आंग्ल दलों का समर्थन किया। एक आप देखिए कि लोकल एक तरह से आप देखिए हमारे देश की शिक्षा की बात करते थे, एक आप देखिए कि अंग्रेजों की शिक्षा की बात करते थे, अंग्रेजी माध्यम की शिक्षा की बात करते थे, ठीक है, उन्हीं की बात हो रही है। आंग्ल गुट था ना जो, ये अंग्रेजी को शिक्षा के माध्यम के रूप में समर्थन दिया था इसने, ठीक है। और भारतीय शिक्षा और साहित्य पर अपने विचार इस तिरस्कृत शब्दों में व्यक्त किए। यूरोप के एक अच्छे पुस्तकालय की एक अलमारी का एक कक्ष भारत और अरब के समस्त साहित्य से अधिक मूल्यवान है। यानी कि आप देखिए कि भारतीयों को नीचा दिखाना, भारतीयों की शिक्षा को आप देखिए एक तरह से कमजोर आंख के देखना है कि मतलब आप देखिए इनका कहने का मतलब क्या हो गया कि यूरोप के एक, एक अच्छे पुस्तकालय की एक अलमारी का एक कक्ष भारत और अरब के समस्त साहित्य से ज़्यादा मूल्यवान है, ठीक है। और आप देखेंगे फिर अंग्रेजी भाषा की महत्ता की पुलिंदे उनने उसने इस शब्दों में बांधे, जो कोई यह भाषा जानता है, जो कोई यह भाषा जानता है उसको उस महान बौद्धिक ज्ञान जिसे संसार के सबसे बुद्धिमान राष्ट्रों ने उत्पन्न किया है और गत नब्बे पीढ़ियों से हस्तांतरित किया है और उसको सुगमता से उपलब्ध कराने की शक्ति पहले ही प्राप्त है। और दरअसल आप देखेंगे कि मैकाले मैकाले का उद्देश्य पुरुष पुरुषों की एक ऐसी श्रेणी उत्पन्न करना था जो रक्त और रंग से भारतीय हों, परंतु अपनी प्रकृति, विचार और विचार और आप देखेंगे कि मापदंड और प्रज्ञा से अंग्रेज हों। अर्थात वह ब्राउन रंग के अंग्रेज, ब्राउन रंग के अंग्रेज एक तरह से उत्पन्न करना चाह रहा था। या आप देखिए कि अगले आगे वो उन्हें उपयोग कर सके और जो कंपनी के निम्न स्तरीय कारोबार को संभाल सके। वैसे भी मैकाले का उद्देश्य जनसाधारण को शिक्षित करना नहीं था। उसे ज्ञात था कि सीमित साधनों से समस्त जनता को शिक्षित करना असंभव है और इसका विश्वास था कि अंग्रेजी पढ़े लिखे लोग एक दुभाषिया सैनिक के रूप में कार्य करेंगे और इस प्रकार पाश्चात्य विज्ञान और साहित्य का ज्ञान जनसाधारण तक पहुँच जाएगा। और इस प्रकार मैकाले के सिद्धांत का प्राकृतिक परिणाम भारतीय भाषाओं को अंग्रेजी भाषा के सहायक के रूप में बढ़ावा देना था। और इसके अलावा अंग्रेजी भाषा भाषी लोग अपनी मानसिकता और आचार व्यवहार से में अंग्रेजी साम्राज्य के दूत के रूप में भी कार्य करते हैं, करेंगे, ठीक है। ये कुछ तथ्य हैं, इन्हें भी देख लीजिए। पहली बार कंपनी कंपनी सरकार द्वारा 1813 के चार्टर एक्ट में भारतीय शिक्षा पर एक लाख रुपए खर्च करने का प्रावधान किया गया।
और प्राच्य विद्या समर्थकों में कौन कौन थे? एच टी प्रिंसेप और आप देखेंगे एच एच विल्सन। और शिक्षा के अधोमुखी निस्पंदन सिद्धांत का प्रवर्तक लॉर्ड ऑकलैंड को माना जाता है। भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा वुड के डिस्पैच को माना जाता है, ये भी याद रखिएगा। महिलाओं की शिक्षा पर सरकारी स्तर पर पहली बार वुड डिस्पैच में प्रयास किया गया था। हंटर कमीशन, सैडलर कमीशन की रिपोर्ट में भी स्त्री शिक्षा को बढ़ावा देने का सुझाव दिया गया था। और प्राथमिक शिक्षा पर पहली बार हंटर कमीशन की रिपोर्ट में जोर दिया गया था। और लंदन में विश्वविद्यालय के आधार पर वुड के डिस्पैच में कलकत्ता, बंबई, मद्रास प्रेसिडेंसियों में विश्वविद्यालय को की स्थापना का सुझाव दिया गया था। आप देखेंगे सैडलर सैडलर आयोग की रिपोर्ट में विश्वविद्यालयों के लिए कुलपति की नियुक्ति का सुझाव भी दिया गया था। और आप देखेंगे राधा कृष्णन आयोग 1948 के सुझाव पर भारत सरकार ने विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना की थी। और महिला शिक्षा की दिशा में प्रथम भारतीय प्रयास ब्रह्मा समाज ने किया था। भारत में भारतीय लोक सेवा का गठन कॉर्नवालिस ने किया था और इसलिए भारतीय लोक सेवा का इसे जनक भी मानते हैं लॉर्ड कॉर्नवालिस को। भारतीय लोक सेवा को इस्पात की चौखट के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। और 1861 में सरकार द्वारा the Indian civil service act भी लाया गया था, पारित किया गया था, ठीक है। तो ये 1861 में, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। वुड का डिस्पैच अठारह सौ चौवन, इसमें क्या कहा गया था इसे भी देख लीजिए। सर चार्ल्स वुड अंग्रेजी इतिहास के पाम स्टर्न युग की सच्ची उपज थे और उन्होंने अठारह सौ चौवन में भारत की भावी शिक्षा के लिए एक बेहद योजना बनाई और जिसमें अखिल भारतीय आधार आधार पर शिक्षा की नियामक पद्धति का गठन किया था। उसे पर्याप्त भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहते हैं। किसे? वुड का डिस्पैच को। और इस पे प्रमुख सिफारिशें क्या थी? पाश्चात्य शिक्षा का प्रसार करना, उच्च शिक्षा का माध्यम अंग्रेजी बनाना, गाँव में देसी भाषा भाषाई प्राथमिक शालाओं की स्थापना करना और महिला शिक्षा को समर्थन दिया जाना, इसका प्रमुख इसमें बातें कही गई थी, सिफारिशें की गई थी। बोर्ड के पत्र की सभी सिफारिशें लागू कर दी गई। पुरानी शिक्षा परिषद और लोक सेवा लोक शिक्षा समिति की जगह पर जगह 1855 में लोक शिक्षा विभाग की स्थापना कर दिया गया और मुख्यतः बेथून के सुप्रयासों से कुछ महिला पाठशालाओं की स्थापना भी की गई थी। और बोर्ड के डिस्पैच की प्रमुख सिफारिशें अगर आप देखें तो ये पूछा जा सकता है, तो इन्हें जरूर याद रखिएगा। सरकार पाश्चात्य शिक्षा, कला, दर्शन, विज्ञान, साहित्य का प्रयास प्रसार करे। उच्च शिक्षा का माध्यम अंग्रेजी हो, लेकिन देसी भाषाओं को भी प्रोत्साहित किया जा सके।
और एक तरह से आज भी तो देखते हैं आप लोग की अंग्रेजी भाषा है और आप लोग लोकल भाषा में पढ़ते हैं। देसी भाषा भाषाई प्राथमिक पाठशालाएं स्थापित की जाएं और उनके ऊपर जिला स्तर पर एंग्लो वर्निकुलर हाई स्कूल और संबंधित कॉलेज खोले जाएं। अध्यापकों के प्रशिक्षण हेतु अध्यापक प्रशिक्षणों की संस्थाओं की स्थापना की जा सके और महिला शिक्षा को प्रोत्साहन बढ़ावा दिया जा सके और शिक्षा क्षेत्र में निजी प्रयासों को प्रोत्साहन देने हेतु अनुदान सहायता की पद्धति चलाने की योजना। कंपनी के पांच प्रांत बंगाल, मद्रास, बंबई, उत्तरी पश्चिमी सीमा प्रांत और पंजाब में एक एक शिक्षा विभाग के निर्माण की योजना जो लोक शिक्षा निदेशक के अधीन कार्य करेगा। लंदन विश्वविद्यालय के आधार पर कलकत्ता, बंबई और मद्रास में तीन विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय सहित स्थापित करने की योजना और जिसका मुख्य कार्य परी, परीक्षाएं संचालित करना हो। तो ये भी बात है, ये भी कहा गया इसमें, ठीक है। और आप देखेंगे कि हंटर शिक्षा आयोग, इसे भी देख लीजिए, ये कब आया, ये आप देखेंगे अठारह सौ बयासी तिरासी की बात है। अठारह सौ बयासी में शिक्षा की प्रगति की समीक्षा के लिए डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर की अध्यक्षता में एक आयोग का गठन हुआ और इसके कार्यक्षेत्र में विश्वविद्यालय नहीं था और यह प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा तक सीमित था। और इस आयोग ने सभी प्रांतों में व्यापक भ्रमण किया और प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा के संदर्भ में अनेक सुझाव भी दिए। आयोग ने सुझाव दिया कि सरकार को प्राथमिक शिक्षा के सुधार और विकास की ओर विशेष ध्यान देना चाहिए और माध्यमिक शिक्षा के संदर्भ में आयोग का सुझाव था कि इसके दो खंड हों, एक में साहित्यिक शिक्षा हो जो विश्वविद्यालय की प्रवेश परीक्षा के लिए विद्यार्थी तैयार करे और दूसरी व्यवहारिक ढंग की शिक्षा हो जो विद्यार्थी को व्यवहार व्यवहारिक, व्यवसायिक और व्यापारिक जीवन के लिए तैयार करे। आज आप देखिए कि जो हमारी नई हमारी नई शिक्षा नीति आई हुई है उसमें इस पर बात भी की जा रही है। और इस आयोग के सुझाव के पश्चात आने वाले 20 वर्षों में माध्यमिक और और कॉलेज शिक्षा का अभूतपूर्व विस्तार हुआ। और जहां आप देखेंगे अठारह सौ इक्यासी बयासी में माध्यमिक पाठशालाओं की संख्या तीन हज़ार नौ सौ सोलह थी और इसमें अध्ययनरत छात्रों की संख्या दो लाख चौदह हज़ार सतहत्तर थी। वहीं उन्नीस सौ एक दो तक माध्यमिक पाठशालाओं की संख्या पाँच हज़ार एक सौ चौबीस हो गई, छात्रों की संख्या पाँच लाख नब्बे हज़ार एक सौ उनतीस हो गई। हंटर आयोग की कुछ सिफारिशें आप लोग देख सकते हैं। प्राथमिक शिक्षा को मदद देते हुए कहा गया कि यह शिक्षा स्थानीय भाषा उपयोगी विषय में हो और इसके नियंत्रण जिला और नगर बोर्डों को सौंपा जाए। उच्च शिक्षा संस्थानों के संचालन से सरकार को हट जाना चाहिए और इसकी जगह पर सरकार को कॉलेज के लिए वित्तीय सहायता और विशेष अनुदान निर्धारित करना चाहिए। हाई स्कूलों में प्रवेशिका परीक्षाओं के अतिरिक्त व्यापारिक एवं व्यावसायिक शिक्षा को भी व्यवस्था की जानी चाहिए। और आयोग ने प्रेसिडेंसी नगरों के अलावा अन्य स्थानों पर महिला शिक्षा हेतु पर्याप्त प्रबंध न होने पर खेद प्रकट किया और इसे बढ़ावा देने को कहा था। शिक्षा के क्षेत्र में निजी प्रयत्नों को प्रोत्साहन, यानी कि निजी लोग भी आप देखेंगे शिक्षा में कुछ काम कर सकें। फिर भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904, ये क्या कहता है? ये सितंबर 1901 में कर्जन ने शिमला में समस्त भारत के उच्चतम शिक्षा और विश्वविद्यालय विश्वविद्यालयी अधिकारियों का एक सम्मेलन आयोजित किया। कहाँ? शिमला में। ये कहाँ है? हिमाचल प्रदेश। और सम्मेलन के उद्घाटन भाषण में कर्जन ने कहा, हम लोग यहाँ शिक्षा की एक पूर्णता नई योजना बनाने और जनसाधारण पर इच्छा से अथवा अनिच्छा से उन पर लादने के लिए एकत्रित नहीं हुए, लेकिन कालांतर में यह स्पष्ट हो गया है कि उसने जो चाहा वह किया। और उसके बाद आप देखेंगे एक आयोग सर थॉमस रिले की अध्यक्षता में नियुक्त किया गया और जिसके उद्देश्य जिसका उद्देश्य विश्वविद्यालयी शिक्षा अनुदान लगाना था। और परिणाम स्वरूप आप देखेंगे 1904 में भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम पारित किया गया। कब? 1904 में। और इस अधिनियम की विधा की विधान परिषद के अंदर और बाहर राष्ट्रवादी तत्वों ने कटु आलोचना की, यानी कि आप देखिए इसका विरोध किया। और इसका कारण यह था कि यह अधिनियम द्वारा विश्वविद्यालयों पर सरकार का नियंत्रण बढ़ा दिया गया और सरकार को सीनेट द्वारा पारित प्रस्ताव पर निषेधाधिकार निषेध अधिकार दिया गया। यहाँ आप देखेंगे निषेध निषेधाधिकार का मतलब होता है काम करने से रोकने का अधिकार एक तरह से। आप देखिए कि वह अधिकार जिसका सही प्रयोग कर वह पारित प्रस्ताव को रोक सकता है, वीटो भी कह देते हैं आप लोग कई बार। और इसीलिए भी तो कहते हैं कि कम से कम आप लोग NCERT पढ़ लीजिए, आपके जो शब्द हैं ये कम से कम समझ में आपको आ जाएंगे। आप देखें कि साथ ही इस अधिनियम द्वारा अशासकीय कॉलेजों पर सरकारी नियंत्रण स्थापित कर दिया गया और सन 1917 में नियुक्त सैडलर सैडलर आयोग ने भी इस अधिनियम पर अपनी बेबाक टिप्पणी की। टिप्पणी में इस तथ्य को स्वीकार किया कि 1904 के अधिनियम से भारतीय विश्वविद्यालय पूर्णतः सरकारी विश्वविद्यालय बन गए। और 1904 में पार, भा, पारित भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम के कुछ प्रावधान निम्न थे। विश्वविद्यालय के उप सदस्यों की संख्या पचास से न्यून और तथा सौ से अधिक नहीं होना चाहिए और जिसका कार्यकाल छः वर्ष का होगा। उप सदस्य को सरकार द्वारा चुना जाना है था। और विश्वविद्यालयों को अध्ययन तथा शोध के लिए प्रोफेसर और लेक्चरर की नियुक्ति करनी चाहिए। विश्वविद्यालय पर सरकारी नियंत्रण बढ़ गया। सरकार को विश्वविद्यालय की सीनेट द्वारा पारित प्रस्ताव पर वीटो का अधिकार दिया गया। अभी आपने देखा होगा कि कई बार आप देखते हैं कि जो आपका सुरक्षा परिषद है ना, उसमें आप देखते हैं कि पांच देशों को वीटो पावर मिली हुई है। कभी रूस आप देखते हैं कि वीटो कर देता है, कभी चाइना वीटो कर देता है, कभी आपका अमेरिका वीटो कर देता है। उसी तरह की आप देखिए पांच में से कोई भी देश अगर उस पक्ष उस प्रस्ताव के पक्ष में नहीं है, विपक्ष में है, तो आप देखिए वो प्रस्ताव पारित ही नहीं हो सकता है। पांचों को एक सहमति देनी पड़ती है। और आप देखेंगे कि इस अधिनियम द्वारा अशासकीय कॉलेजों पर नियंत्रण नियंत्रण सरकारी नियंत्रण कठोर हो गया। सिंडिकेट को समय समय पर कॉलेजों की निरीक्षण का अधिकार मिल गया। और आप देखेंगे कि गवर्नर जनरल को विश्वविद्यालय की क्षेत्रीय सीमा निर्धारित करने का अधिकार भी मिल गया। कॉलेज को विश्वविद्यालय से संबंधित संबंधित करने का अधिकार सरकार ने अपने जिम्मे ले लिया। फिर आप देखेंगे शिक्षा प्रस्ताव 1913, ये क्या कहता है? बड़ौदा बड़ौदा जैसी प्रगतिशील रियासत ने 1906 में अपने यहाँ अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा प्रारंभ कर दी और इससे प्रेरित होकर राष्ट्रवादी तत्व भी सरकार से यह अपेक्षा करने लगे कि ब्रिटिश सरकार समस्त भारत में ऐसा ही करे। सरकार ने 21 फरवरी 1913 को एक प्रस्ताव पारित किया और इसमें सरकार द्वारा अनिवार्य शिक्षा के सिद्धांत को तो स्वीकार नहीं किया गया और निरक्षरता समाप्त करने की नीति को अवश्य स्वीकार कर लिया गया और प्रांतीय सरकारों को प्रेरित किया गया कि वे समाज के निर्धन व पिछड़े सबको तबकों को निःशुल्क प्राथमिक शिक्षा देने का प्रबंध करें। अभी भी आप देखते हैं कि संविधान का अनुच्छेद 21 का आप लोग पढ़े हैं, उसमें आप देखते हैं शिक्षा के अधिकार की बात की गई है। तो वैसी ही व्यवस्था आप देखिए अंग्रेजों के समय भी हो रही है, तो ये भी हुआ। फिर आप देखेंगे कि सैडरल सैडलर विश्वविद्यालय आयोग 1917 से 19 1919, इसमें क्या कहा गया? इसमें आप देखेंगे सरकार ने कलकत्ता विश्वविद्यालय की संभावनाओं पर रिपोर्ट के लिए डॉक्टर एम ई सैडलर, जो लीड्स विश्वविद्यालय के उप कुल, कुलपति थे, की अध्यक्षता में सन 1917 में एक आयोग नियुक्त किया। इस आयोग के सदस्य दो भारतीय डॉक्टर आशुतोष मुखर्जी और डॉक्टर जियाउद्दीन अहमद भी थे। और इस आयोग का यह मत था कि यदि यदि विश्वविद्यालय की शिक्षा का सुधार करना है तो माध्यमिक शिक्षा का सुधार आवश्यक है। आयोग ने सिफारिश की स्कूली शिक्षा 12 वर्ष की होनी चाहिए और विद्यालयों को हाई स्कूल के पश्चात नहीं अब तो उत्तर माध्यमिक परीक्षा के पश्चात विश्वविद्यालय में प्रवेश होना चाहिए। महिला शिक्षा के लिए सुविधाओं का प्रसार होना चाहिए। कलकत्ता विश्वविद्यालय में महिलाओं की शिक्षा के लिए एक विशेष बोर्ड बनना चाहिए और सन 1916 से 1921 के बीच कई विश्वविद्यालय मैसूर में, पटना में, बनारस में, अलीगढ़ में, ढाका में, लखनऊ में, उस्मानिया, हैदराबाद में अस्तित्व में आए। और आप देखेंगे सैडलर आयोग ने 1904 में विश्वविद्यालय अधिनियम की कड़ी आलोचना करते हुए निम्नलिखित सिफारिश की थी। इंटरमीडिएट कक्षाएं विश्वविद्यालय से पृथक हों, अलग हों। इंटरमीडिएट परीक्षाओं के संचालन हेतु माध्यमिक बोर्ड का गठन हो। कलकत्ता विश्वविद्यालय को भारत सरकार के नियंत्रण से मुक्त कर बंगाल सरकार के अधीन कर दिया जाए। स्नातक स्तर पर त्रिवर्षीय पाठ्यक्रम हो और प्रत्येक विश्वविद्यालय में एक कुलपति की नियुक्ति किया जाए और साथ ही अंतर विश्वविद्यालय स्थापित हो। महिला शिक्षा पर जोर दिया जाए, साथ ही औद्योगिक व प्रशिक्षण से जुड़ी समस्याएं विश्वविद्यालय द्वारा निपटाए निपटाया जाए। और आप देखें शिक्षा प्रांतीय विषय बन गया और विश्वविद्यालय का संचालन प्रांतों का हो, हो गया। और सैडलर सैडलर आयोग की रिपो, रिपोर्ट पर मैसूर, पटना, बनारस, अलीगढ़, ढाका और हैदराबाद में विश्वविद्यालय स्थापित किए गए। फिर आप देखेंगे हार्टोग समिति आई, एक कब आई? उन्नीस सौ उन्नीस।
उन्नीस सौ उनतीस में। तो आप देखेंगे कि इसमें क्या कहा गया। सन उन्नीस सौ उनतीस में भारतीय परिनियत आयोग ने सर फिलिप हार्टोग की हार्टोग की अध्यक्षता में एक सहायक समिति नियुक्त की, जिसे शिक्षा के विकास पर रिपोर्ट देने को कहा गया। और इस समिति ने प्राथमिक शिक्षा के राष्ट्रीय महत्व पर बल दिया, परंतु शीघ्र प्रसार अथवा अनिवार्यता की निंदा की और सुधार और एकीकरण की नीति की सिफारिश की और विश्वविद्यालयी शिक्षा की दुर्बलता की ओर ध्यान आकर्षित किया और विवेकहीन प्रवेशों की आलोचना भी की। और आप देखते हैं कई बार आपकी परीक्षाओं में ज़्यादा इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि इसकी आलोचना कीजिए, इस पर टिप्पणी कीजिए मुख्य परीक्षा में, लिखित परीक्षा में। हार्टोग आयोग की निम्न सिफारिशें थी। प्राथमिक शिक्षा पर बल, ग्रामीण संस्कृति के छात्रों को मिडिल स्कूल तक ही शिक्षा शिक्षा दी जाए, इसके बाद उन्हें औद्योगिक एवं व्यावसायिक शिक्षा दी जाए, विश्वविद्यालयों को सुधारने के प्रयत्न किए जाएं और उन्हें उच्च शिक्षा मिले और जो उसके योग्य हो। फिर आप देखेंगे वर्धा योजना, ये आप देखेंगे सन उन्नीस सौ उन्नीस सौ सैंतीस की बात है, वर्धा योजना। ये आप देखेंगे सन उन्नीस सौ सैंतीस में महात्मा गांधी ने अपने पत्र द हरिजन में लेखों की एक श्रृंखला प्रकाशित की और एक शिक्षा योजना का प्रस्ताव किया, और जिसे मौलिक अथवा आधार शिक्षण अथवा वर्धा योजना की संज्ञा दी गई है। इसके जो अलग-अलग नाम रहते हैं ना, इन्हें भी याद रखा करिएगा। और जो द हरिजन पत्र था ना, एक महात्मा गांधी जी का था, और इसमें अध्यापकों के प्रशिक्षण, पर्यवेक्षण और परीक्षण तथा प्रशासन के सुझाव भी दिए गए। योजना का मूलभूत सिद्धांत हस्त उत्पादक कार्य था, और जिससे शिक्षकों के वेतन का भी प्रबंध हो जाता। और द्वितीय विश्व युद्ध के आरंभ होने और मंत्रिमंडलों के त्यागपत्र देने से यह योजना खटाई में पड़ गई और सात से चौदह वर्ष के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था हो, इसमें यह सिफारिश की गई थी। लेकिन ये सिफारिश पूरी तब खटाई में पड़ गई जब आप देखिए उन्नीस सौ उनतालीस में आपका द्वितीय विश्व युद्ध शुरू हो गया। फिर आप देखेंगे सर्जेंट आयोग योजना, ये उन्नीस सौ चवालीस की बात है। सर्जेंट योजना कब की बात है? उन्नीस सौ चवालीस। केंद्रीय शिक्षा मंत्रणा मंत्रिमंडल ने उन्नीस सौ चवालीस में एक राष्ट्रीय शिक्षा योजना तैयार की, जिसे प्रया सर्जेंट योजना कहा जाता है। और इस योजना के अनुसार देश में प्राथमिक विद्यालय, उच्च माध्यमिक विद्यालय स्थापित करने थे और छह से लेकर ग्यारह वर्ष के बच्चों के लिए व्यापक, निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा दिए जाने की योजना थी। आप देखेंगे राधा राधा कृष्णन आयोग उन्नीस सौ अड़तालीस उनचास। नवंबर 1948 में सरकार ने डॉक्टर राधाकृष्णन की अध्यक्षता में एक आयोग नियुक्त किया, जिसे विश्वविद्यालयी शिक्षा पर अपनी रिपोर्ट देनी थी। अगस्त उन्नीस सौ उनचास में दी गई रिपोर्ट की मुख्य सिफारिशों में विश्वविद्यालय पूर्व बारह वर्ष का अध्ययन, विश्वविद्यालयों में परीक्षा दिनों के अतिरिक्त कम से कम 180 दिन पढ़ाई हो, जो ग्यारह ग्यारह सप्ताह के तीन सत्रों में बटी होनी चाहिए। और प्रशासनिक सेवाओं के लिए विश्वविद्यालय की स्नातक उपाधि आवश्यक नहीं होनी चाहिए और एक विश्वविद्यालय अनुदान आयोग बनाया जाए जो देश में विश्वविद्यालय शिक्षा की देश देख रेख करे। आप आज भी तो आप देखते हैं UPSC की जब आप लोग परीक्षा देते हैं तो आप लोगों को योग्यता रखी गई कि स्नातक की आपके पास उपाधि होनी चाहिए, डिग्री होनी चाहिए कम से कम एक, ठीक है। तो ये भी बात कही गई। और आप देखेंगे कि क्या देखेंगे, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग उन्नीस सौ तिरपन ये क्या कहता है, ये राधाकृष्णन आयोग की सिफारिश को क्रियान्वित करने के लिए सन उन्नीस सौ तिरपन में विश्वविद्यालय अनुदान आयोग बना दिया गया और इसे संसद के अधिनियम द्वारा एक स्वायत्तपूर्ण संस्था पद दे दिया गया और इसके लिए सरकार पर्याप्त धन व्यवस्था करती है। और कोठारी शिक्षा आयोग उन्नीस सौ चौंसठ से छियासठ, जुलाई उन्नीस सौ चौंसठ में एक आयोग डॉक्टर डी एस कोठारी की अध्यक्षता में नियुक्त किया गया। इसने सरकार को शिक्षा के सभी पक्षों तथा प्रक्रमों के विषय में राष्ट्रीय नमूनों की रूपरेखा और साधारण सिद्धांत तथा नीतियों की रूपरेखा बनाने का आदेश दिया। और आयोग ने यह भी स्वीकार किया कि शिक्षा तथा अनुसंधान दोनों ही देश की समस्त आर्थिक, सांस्कृतिक और आत्मिक विकास व प्रगति के निर्णायक हैं। और इसने वर्तमान पद्धति की कठोरता की आलोचना की और शिक्षा नीति में लचीलेपन की आवश्यकता पर बल भी दिया। राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी, इसे भी देख लीजिए। नवघोषित राष्ट्रीय शिक्षा नीति का उद्देश्य हमारे गतिहीन समाज को एक ऐसे गतिशील समाज में परिवर्तित करना है और जिसमें विकास एवं परिवर्तन के लिए वचनबद्धता हो। और इस नीति के प्रमुख लक्ष्यों में सन दो हज़ार तक छत्तीस प्रतिशत साक्षरता को बढ़ावा देकर छप्पन प्रतिशत तक कर देना है और प्राथमिक शिक्षा को सर्वव्यापी बनाना, उच्चतर माध्यमिक शिक्षा को व्यावसायिक बनाना, नवोदय विद्यालय की स्थापना और विद्यालय के मन, विद्यार्थियों के मन में धर्म निरपेक्षता, देश की एकता, अखंडता के प्रति वचनबद्धता के भाव विकसित करना इस नीति का उद्देश्य था। भारत में शिक्षा का विकास त्वरित गति से हो और किंतु अभी भी लगभग आधी जनसंख्या निरक्षरता के अंधेरे में भटक रही है। और हमारे यहाँ जो साक्षरता की परिभाषा है ना, वही आप देखिए ऊटपटांग रखी गई है। जो लिख लेता है, पढ़ लेता है, वो साक्षर होगा। और आप देखिए, मुझे लगता है कि पढ़ लिख तो हर कोई लेता है, कोई एक कम से कम आप देखिए योग्यता तो रखी जानी चाहिए थी कि इतनी पास हो, इतना मतलब बारहवीं तक पढ़ा हो, दसवीं तक पढ़ा हो, तब मालूम चलता कि हमारे देश में शिक्षा किस तरह की है। उच्च शिक्षा में गुणवत्ता की गिरावट चिंता का विषय है। सरकार की भूमिका में अभी पूर्ण रूप से प्रतिबद्धता नजर नहीं आती है, अन्यथा प्राइमरी विद्यालयों की आज दयनीय स्थिति नहीं होती है। सार्वभौमिक शिक्षा का लक्ष्य प्रारंभिक शिक्षा को अनिवार्य कर उसके क्रियान्वयन की ओर दृढ़ता के साथ कदम बढ़ाना समय की आवश्यकता है। यदि अगले पाँच वर्षों में लगभग पूर्ण साक्षरता उच्च शिक्षा की गुणवत्ता में यथेष्ट सुधार के लिए लक्ष्य प्राप्त नहीं किए गए तो भारत विकास की दौड़ में अन्य देशों से बिछड़ जाएगा पिछड़ जाएगा। आशा है कि हम इस दिशा में और अधिक प्रतिबद्धता हेतु अग्रसर होंगे। और आप देखते हैं कि हमारे सरकारी स्कूलों की क्या हालत है, आप सभी लोग बेहतर जानते हैं। तो मुझे लगता है कि उन पर भी ध्यान देना चाहिए, उन्हें भी सुधार होना चाहिए। ठीक है, अब आप देखिए नई शिक्षा नीति आ गई है, काफ़ी अच्छी नीति है। अब किस तरह से ये लागू होती है ये आने वाला वक्त ही बताएगा, क्योंकि आप देखिए योजनाएँ आती रहती हैं लेकिन वो जमीनी स्तर पर लागू होना ही एक बड़ी बात होती है। अठारह सौ चौवन का चार्ल चार्ल्स वुड डिस्पैच भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा इसे कहते हैं। देसी भाषा भाषाई प्राथमिक पाठशालाएं स्थापित करने पर जोर दिया गया था इसमें। हंटर शिक्षा आयोग अठारह सौ बयासी तिरासी प्राथमिक एवं माध्यमिक शिक्षा पर जोर दिया गया था इसमें। और रेले आयोग 1902 एक विश्वविद्यालय शिक्षा अनुदान लगाना। भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904 विश्वविद्यालयों पर सरकार का नियंत्रण बढ़ा दिया गया। शिक्षा प्रस्ताव 1913 निरक्षरता समाप्त करने की नीति, प्रांतीय सरकारों को समाज के निर्धन और पिछड़े तबकों को निःशुल्क प्राथमिक शिक्षा देने का आदेश दिया गया। सैडलर सैडलर विश्वविद्यालय आयोग उन्नीस सौ सत्रह उन्नीस विश्वविद्यालय की समस्याओं के अध्ययन हेतु बनाया गया था ये। और स्कूली शिक्षा को बारह वर्ष की होनी चाहिए ये भी कहा गया था। हार्टोग समिति उन्नीस सौ उनतीस प्राथमिक शिक्षा के राष्ट्रीय महत्व पर बल दिया गया था। वर्धा योजना उन्नीस सौ सैंतीस मूलभूत सिद्धांत हस्त उत्पादक कार्य को बढ़ावा देने की बात कही गई थी। सर्जेंट योजना 1944 में आई। राधा कृष्णन आयोग 1944 से उन्नीस सौ अड़तालीस उनचास में विश्वविद्यालय पर शिक्षा, विश्वविद्यालयी शिक्षा पर रिपोर्ट। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ये आप देखेंगे उन्नीस सौ तिरपन में विश्वविद्यालयी शिक्षा का नियमन। कोठारी शिक्षा आयोग उन्नीस सौ चौंसठ से छियासठ शिक्षा नीति में लचीलेपन की आवश्यकता पर बल दिया गया। राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी गति गतिहीन समाज को गतिशील बनाना उद्देश्य है। नवोदय विद्यालय की स्थापना और विद्यार्थियों के में धर्म निरपेक्षता, देश की एकता और अखंडता के प्रति वचनबद्धता के भाव विकसित करना था। अब भारत में समाचार पत्रों का इतिहास किस तरह से रहा है उन्हें भी देख लीजिए, क्योंकि आप देखिए कि इनसे भी आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो यूरोपीय लोगों के भारत में प्रवेश के साथ ही समाचारों एवं समाचार पत्रों के इतिहास की शुरुआत होती है। भारत में प्रिंटिंग प्रेस लाने का श्रेय पुर्तगालियों को दिया जाता है। जो भारत में प्रिंटिंग प्रेस आई इसका श्रेय किसे दिया जाता है? पुर्तगालियों को। अठारह सौ सत्तावन में गोवा के कुछ पादरी लोगों ने भारत की पहली पुस्तक छापी थी और सोलह सौ चौरासी में ईस्ट इंडिया कंपनी ने भी भारत में प्रिंटिंग प्रेस मुद्रणालय की स्थापना की। भारत में पहला समाचार पत्र कंपनी के एक असंतुष्ट अधिकारी विलियम बोल्ट्स ने सत्रह सौ छियासठ में निकालने का प्रयास किया था, लेकिन वो असफल हो गया था।
भारत में प्रथम आप देखें अगर समाचार पत्र निकालने का श्रेय जेम्स ऑगस्टस हिक्की को मिला। इसने 1780 में बंगाल गजट प्रकाशन किया था। ये जरूर याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछा जा सकता है। किंतु कंपनी सरकार की आलोचना के कारण उसका प्रेस जब्त कर लिया गया था और इस दौरान कुछ अन्य अंग्रेजी अखबारों का प्रकाशन हुआ, जैसे बंगाल से Calcutta Courier, Asiatic Mirror, Asiatic Mirror, Oriental Star, Madras से मद्रास कैरियर, मद्रास गजट, बम्बई, और आप देखेंगे कि बम्बई से हेराल्ड, बॉम्बे गजट आदि। 1818 में ब्रिटिश व्यापारी जेम्स बर्गिंग, बर्किंघम ने कलकत्ता जर्नल का संपादन किया था। और आप सभी जानते हैं कि आज भी आप देखिए न्यूज़पेपर अगर सरकार के विरोध में कुछ लिख देते हैं तो आप देखते हैं उनके यहाँ छापा डल जाता है। तो उस समय तो आप देखिए हम लोग गुलाम थे, तो हमारे देश में ना तो का न्यायपालिका थी, ना ही आप देखिए स्वतंत्र सरकार थी। तो उस समय क्या हाल रहा होगा आप समझ सकते हैं। बर्गिंग, बर्किंघम की ही वह पहला प्रकाशक था जिसने प्रेस को जनता के प्रतिबिंब, प्रतिबिंब के रूप में प्रस्तुत किया था। प्रेस का आधुनिक रूप उन, उसकी ही देन थी। हिक्की और बर, बर्किंघम का पत्रकारिता के इतिहास में महत्वपूर्ण स्थान है। इन दोनों ने तटस्थ पत्रकारिता एवं स्वतंत्र लेखन का उदाहरण प्रस्तुत कर पत्रकारों को पत्रकारिता की ओर आकर्षित किया। और ये आप देखिए केसरी। और पहला भारतीय अंग्रेजी समाचार पत्र 1816 में कलकत्ता से गंगाधर भट्टाचार्य द्वारा बंगाल गजट नाम से निकाला गया था, जो साप्ताहिक समाचार पत्र था। और 1818 में मार्शमैन के नेतृत्व में बंगाली भाषा में दिग्दर्शन मासिक पत्र मासिक पत्र प्रकाशित हुआ था। यह अल्पकालिक सिद्ध हुआ। इसी समय इसी समय मार्शमैन के संपादन में एक साप्ताहिक समाचार पत्र समाचार दर्पण प्रकाशित किया गया। 1821 में बंगाली भाषा में साप्ताहिक समाचार पत्र संवाद कौमुदी का प्रकाशन हुआ था। ये 1821 की बात हो रही है। इस समाचार पत्र इस समाचार पत्र का प्रबंधन राजा राम मोहन राय के हाथों में था। राजा राम मोहन राय ने गतिशील सामाजिक तथा धार्मिक विचारों के प्रसार हेतु समाचार पत्र चंदिका का मार्च 1822 में प्रकाशन किया। और इसके अतिरिक्त आप देखेंगे अप्रैल 1822 में फारसी भाषा में मिरातुल अखबार और अंग्रेजी भाषा में ब्रह्मानिकल मैगनी मैगजीन का प्रकाशन किया गया। और समाचार पत्रों पर लगने वाली प्रतिबंध के अंतर्गत 1799 में वेलेजली द्वारा पत्रों का पत, पत्रेक्षण अधिनियम, ये आप देखेंगे कि the censorship of the press act John Adams द्वारा 1823 में अनुज्ञप्ति नियम और लागू किया गया। और एडम्स द्वारा समाचार पत्रों पर लगाए गए प्रतिबंध के कारण राजा राम मोहन राय का मिरातुल अखबार बंद हो गया था। अगर आप देखिए कि अंग्रेजों के की अच्छाई के लिए अगर आप लोग लिखते थे तो आपका कुछ नहीं बिगड़ने वाला था। अगर आप देखिए अंग्रेजों की बुराई की, आलोचना की और सच दिखाने की कोशिश की तो आप देखिए आपका पेंटिंग पेश ही जब्त कर ली जाती थी, प्रतिबंध लगा दिया जाता था, जेल में डाल दिया जाता था।
1833 में राजा राम मोहन राय द्वारा और द्वारकानाथ टैगोर और प्रसन्न कुमार टैगोर के प्रयासों से बंगाली भाषा में बंगदत्त का प्रकाशन प्रारंभ हुआ। और बंबई में आप देखेंगे कि बंबई से 1831 में गुजराती भाषा में जामे जमशेद का और अठारह सौ इक्यावन में रास्त गोप्तार और अखबारे सौदागर का प्रकाशन हुआ था। लॉर्ड विलियम बेंटिंक प्रथम गवर्नर जनरल था जिसने प्रेस की स्वतंत्रता के प्रति उदारवादी दृष्टिकोण अपनाया और कार्यवाहक गवर्नर जनरल चार्ल्स मैटकॉफ ने 1823 के प्रतिबंध को हटाकर समाचार पत्रों की मुक्ति दिलाई और इसे भारतीय समाचार पत्रों का मुक्तिदाता भी कहते हैं। किसे? चार्ल्स मैटकॉफ को। मैकाले ने भी प्रेस की स्वतंत्रता का समर्थन किया था। और अठारह सौ सत्तावन से अंठावन के विद्रोह के बाद भारत में आप देखेंगे के बाद भारत में समाचार पत्रों को भाषाई आधार के बजाय प्रजाति आधार पर विभाजित किया गया और अंग्रेजी समाचार पत्रों एवं भारतीय समाचार पत्रों के दृष्टिकोण में अंतर होता था। और जहां अंग्रेजी समाचार पत्रों को भारतीय समाचार पत्रों की अपेक्षा ढेर सारी सुविधाएं उपलब्ध थीं, वहीं भारतीय समाचार पत्रों पर बहुत सी शर्तें आरोपित की जाती थी। क्योंकि जो आप देखें अंग्रेजों के जो आप देखिए अंग्रेजी समाचार पत्र होते थे, वो आप देखिए कि उनके फायदे के लिए फायदे की बातें लिखते थे, उनके लिए उनके हिसाब से बातें लिखते थे। अठारह सौ सत्तावन में हुए विद्रोह के परिणाम स्वरूप सरकार ने अठारह सौ सत्तावन का लाइसेंसिंग एक्ट लागू कर दिया और इस एक्ट के आधार पर बिना सरकारी लाइसेंस के छापाखाना स्थापित करने और उसके प्रयोग करने पर रोक लगा दी गई। यह एकमात्र एक वर्ष तक लागू रहा कि लोगों में आप देखिए कि अखबार ही ना छपे, लोगों को कुछ मालूम ही ना चले, जानकारी ही ना हो। अठारह सौ सड़सठ के पंजीकरण अधिनियम का उद्देश्य था कि छापा खानों को नियमित करना और यह अब यह मौद्रिक मौद्रिक पुस्तक एवं समाचार पत्र के लिए यह आवश्यक कर दिया गया कि वे उस पर मुद्रक, प्रकाशक और मुद्रण स्थान का नाम डालें और पुस्तक के छपने के बाद निःशुल्क एक प्रति स्थानीय सरकार को देनी होती थी। और वहाबी आंदोलन से जुड़े लोगों द्वारा सरकार विरोधी लेख लिखने के कारण सरकार ने भारतीय दंड संहिता की धारा 124 में 124 का जोड़कर ऐसे लोगों के लिए आजीवन निर्वासन, अल्प निर्वासन और जुर्माने की व्यवस्था कर दी गई। देशद्रोही एक तरह से, आप समझ रहे हैं, तो यही बात हुई। और आप देखिए कि इंदिरा गांधी के समय जब कहते हैं कि राष्ट्रीय हमारे देश में आपातकाल लगाया गया, इमरजेंसी लगाई गई, तो उस समय भी अखबारों पर बड़ा प्रतिबंध लगाया गया था। और आप देखिए कि ऐसा कहते थे कि संजय गांधी ने ये नियम निकाल दिया था कि जो भी न्यूज़पेपर छपता है पहले वो उनके पास आना चाहिए, उसके बाद उसे बाहर निकलना चाहिए कि आपने कुछ उनके बारे में उल्टा सीधा तो नहीं लिखा है। तो ये बात रही है। आधुनिक भारतीय प्रेस का प्रारंभ सत्रह सौ छिहत्तर विलियम बोल्ट्स द्वारा किया गया। ये आप देखेंगे कि 1780 में जेम्स अगस्टस हिक्की द्वारा बंगाल गजट का प्रकाशन किया गया। नवंबर 1780 में प्रकाशित इंडिया गजट दूसरा भारतीय पत्र था। किसी भी भारतीय द्वारा अंग्रेजी में प्रकाशित पहला समाचार पत्र गंगाधर भट्टाचार्य का साप्ताहिक बंगाल गजट था। जेम्स सिल्क बर्किंघम ने प्रेस को जनता का प्रतिबिंब बनाया और राधा राम राजा राम मोहन राय ने बंगाल में संवाद कौमुदी और फारसी में मिरात मिरातुल अखबार का प्रकाशन किया। ये क्वेश्चन पूछ लेता है कई बार। राजा राम मोहन राय के सामाजिक और धार्मिक विचारों का विरोध करने के लिए चंदिका का प्रकाशन हुआ। राजा राम मोहन राय को राष्ट्रीय प्रेस की स्थापना का श्रेय भी दिया जाता है। और और हिंदुस्तान टाइम्स का प्रकाशन अकाली सिख आंदोलन के परिणाम स्वरूप शुरू हुआ था। मुसलमान समाचार पत्र पैसा अखबार का मत था कि स्वदेशी हिंदुओं से अधिक मुसलमानों के लिए लाभप्रद होगा। फिरोज शाह मेहता ने 1913 में बंबई से बॉम्बे क्रॉनिकल का प्रकाशन प्रारंभ किया। इस पत्र का संपादन बीजी हर्निमन करते थे। ये आप देखिए, भारत से विकसित प्रमुख समाचार पत्र देख लीजिए। ये समाचार पत्र हो गया, इसके संस्थापक हो गए, वर्ष हो गए, स्थान हो गए, भाषा। Times of India Robert Knight और अठारह सौ इकसठ की बात है, बंबई से अंग्रेजी भाषा में था। टाइम्स ऑफ इंडिया अभी भी आप लोग देखते हैं ना, पढ़ते भी होंगे। It's Statesman Robert Knight, Robert Knight अठारह सौ अठहत्तर की बात है, कलकत्ता से अंग्रेजी में था। इंग्लिशमैन रॉबर्ट नाइट कलकत्ता से अंग्रेजी में था। ये किसमें? अंग्रेजी भाषा में था। मद्रास मेल रॉबर्ट नाइट, ये मद्रास से निकलता था, अंग्रेजी में था। पायनियर ए रॉबर्ट नाइट सत्रह सौ छिहत्तर में इलाहाबाद से निकलता था, अंग्रेजी में था। Civil and military gazette Robert Knight अठारह सौ छिहत्तर लाहौर से अंग्रेजी में। अमृत बाजार पत्रिका मोतीलाल घोष के द्वारा अठारह सौ अड़सठ और अठारह सौ अठहत्तर में कलकत्ता से बंगला और अंग्रेजी दो भाषाओं में था। सोम विकास ईश्वर चंद्र विद्यासागर अठारह सौ उनसठ में कलकत्ता से निकलता था, बंगला में था। ये किस भाषा में था? बंगला भाषा में था। ठीक है, फिर आप देखेंगे बंगवासी ये जोगिंदर नाथ बोस के द्वारा अठारह सौ इक्यासी में कलकत्ता से बंगला में था। ये हिंदू वीर राघवाचारी के द्वारा अठारह सौ अठहत्तर में मद्रास से निकला था, अंग्रेजी में। केसरी मराठा तिलक प्रारंभ में आगरकर के सहयोग से, तिलक के बाल गंग किसके? तिलक साहब के द्वारा निकला। और आप देखेंगे अठारह सौ इक्यासी में बंबई से मराठी और अंग्रेजी में था ये। हिंदू रनाड़े के द्वारा निकाला गया था अठारह सौ अठहत्तर इक्यासी में, मद्रास से निकलता था, अंग्रेजी में था। नेटिव ओपिनियन बी एन मांडलिक के द्वारा अठारह सौ चौसठ में बंबई से अंग्रेजी में था ये। बंगाली ए सुरेंद्रनाथ बनर्जी के द्वारा सत्रह अठारह सौ उन्यासी में कलकत्ता से अंग्रेजी में था। भारत मित्र बाल मुकुंद गुप्त के द्वारा निकाला गया था कलकत्ता में, हिंदी में था, ये जरूर याद रखिएगा। हिंदुस्तान ए मदन मोहन मालवीय के और प्रताप नारायण मिश्र के द्वारा निकाला गया था। कलांतर कला कला काकर उत्तर प्रदेश से हिंदी में था ये। बंबई दर्पण बाल शास्त्री के द्वारा 1832 में बंबई से निकला था, मराठी में था। Bombay stand standard common wheel ए एनी बेसेंट के द्वारा 1914 में अंग्रेजी भाषा में था। कवि वचन सुधा ये भारतेंदु हरिश्चंद्र के द्वारा अठारह सौ सड़सठ में उत्तर प्रदेश से हिंदी में था ये। हरिश्चंद्र मैग, मैगजीन ये भारतेंदु हरिश्चंद्र के द्वारा अठारह सौ बहत्तर में उत्तर प्रदेश से थी, निकला था और हिंदी में था। हिंदुस्तान स्टैंडर्ड ये सच्चिदानंद सिन्हा अठारह सौ निन्यानवे में अंग्रेजी में था। ज्ञान प्रदायिनी ये नवीन चंद्र राय द्वारा अठारह सौ छियासठ में ये हिंदी में था।
हिंदी प्रदीप बालकृष्ण भट्ट के द्वारा 1877 में उत्तर प्रदेश से हिंदी में था। Indian review A G N Natesan के द्वारा मद्रास से अंग्रेजी में था ये। मॉडर्न रिव्यू रामानंद चटर्जी के द्वारा कलकत्ता से अंग्रेजी में था ये। यंग इंडिया महात्मा गांधी, ये जरूर याद रखिएगा, यंग इंडिया महात्मा गांधी 8 अक्टूबर 1919 में निकला था अहमदाबाद से, ये भी अंग्रेजी में था। नवजीवन महात्मा गांधी के द्वारा 7 अक्टूबर 1919 में अहमदाबाद से निकला था, हिंदी गुजराती में था ये। हरिजन महात्मा गांधी के द्वारा 11 फरवरी 1933 में पूना से हिंदी गुजराती में था। इंडिपेंडेंस मोतीलाल नेहरू के द्वारा 1919 में अंग्रेजी में था। आज ये शिव प्रसाद गुप्त के द्वारा हिंदी में। हिंदुस्तान टाइम्स के एम पनिक्कर के द्वारा 1920 में दिल्ली से निकला था अंग्रेजी में। नेशनल हेराल्ड पंडित जवाहरलाल नेहरू 1938 में दिल्ली से अंग्रेजी में था। और नेशनल हेराल्ड मामले में अभी आप देखते हैं कि सीबीआई कई बार आप देखते हैं कि राहुल गांधी सोनिया गांधी को भी विपक्ष घेरे रहती, यही वो न्यूज़पेपर है। उदंत मार्तंड जुगल किशोर के द्वारा 1826 में एक कानपुर से निकाला था हिंदी में, ठीक है, प्रथम था ये हिंदी में, ठीक है। द ट्रिब्यून ये सरदयाल सिंह मजीठिया के द्वारा 1877 में, कब? 1877 में। और आप देखें चंडीगढ़ से निकला था, अंग्रेजी में था ये, किसमें था? अंग्रेजी में था। तो ये भी आप लोग जरूर याद रखिएगा इसके बारे में, ठीक है। और फिर आप देखेंगे क्या, फिर है आपका अल हिलाल, ये मौलाना अबुल कलाम आजाद के द्वारा 1912 में कलकत्ता से उर्दू में था। अल बिलाल बिलाग, ये मौलाना अबुल कलाम आजाद के द्वारा 1813 में कलकत्ता से उर्दू में था। कॉमरेड, ये मोहम्मद अली के द्वारा अंग्रेजी में, ठीक है, 1800, ये आप देखिए कि 1913 होगा, ये जरूर याद रखिएगा, 19 अंग्रेजी में था कॉमरेड। हमदर्द, ये मोहम्मद अली जिन्ना के द्वारा उर्दू में था। प्रतापपथ गणेश शंकर विद्यार्थी के द्वारा 1910 में कानपुर में से हिंदी में। गदर, गदर पार्टी के द्वारा 1913-14 में सैन फ्रांसिस्को से निकलता था अंग्रेजी पंजाबी में। हिंदू पेट्रियाट हरिचंद मुखर्जी के द्वारा 1955 में अंग्रेजी में था। Independent India M N Roy के द्वारा, the free press journal S Sadanand के द्वारा, मदीना हमीद उल अंसारी के द्वारा, हमदम अबुल अब्दुल बारी साहिब के द्वारा। और आप देखेंगे कि आपका servant of India Shri Niwas Shastri के द्वारा, ट्रिब्यून शीतलाकांत चटर्जी के द्वारा, और आप देखेंगे कायस्थ समाचार सच्चिदानंद सिन्हा के द्वारा, और एडवोकेट ये आप देखेंगे गंगा प्रसाद वर्मा के द्वारा।
फिर आप देखेंगे कि अठारह सौ सत्तावन में जो विद्रोह हुआ उसके बाद भारतीय समाचार पत्रों की संख्या में अभूतपूर्व वृद्धि हुई, बढ़ोतरी हुई और अब वे अधिक मुखर होकर सरकार की आलोचक बन गए, क्योंकि आप देखिए कि एक तरह से डर खत्म हो गया और लोग इकट्ठे होने लगे। आपने देखा होगा कि एक व्यक्ति को दबाना बड़ा आसान होता है, जब वहाँ से दस व्यक्ति खड़े हो जाए, दस लोग वहाँ बोलने लग जाए, तो फिर उनमें डर भी खत्म होता जाता है। और इसी समय बड़े भयानक अकाल से लगभग साठ लाख लोग काल के ग्रास में बन गए थे। और वहीं दूसरी ओर जनवरी अठारह सौ सतहत्तर में दिल्ली में हुए दरबार पर सरकार ने पानी की तरह पैसा बहाया। एक तरह से आप लोग उस समय की तुलना अगर आज के नेताओं से आप लोग करें कि आपने देखा होगा कि एक तरफ बाढ़ आती है और लाखों लोग इससे प्रभावित होते हैं, कई लोग मारे जाते हैं। दूसरी तरफ आप देखिए उसी क्षेत्र का विधायक पानी की तरह पैसा बहा रहा होता है, ऐश कर रहा होता है, आराम कर रहा होता है। तो परिणाम स्वरूप लिट्टन की लिट्टन की साम्राज्यवादी प्रवृत्ति के खिलाफ भारतीय अखबारों ने आग उगलना शुरू कर दिया और लिट्टन ने अठारह सौ अठहत्तर में देसी भाषा समाचार पत्र अधिनियम द्वारा भारतीय समाचार पत्रों को सीधे नियंत्रण में लेना चाहा और इस अधिनियम से भारतीय समाचार पत्रों की स्वतंत्रता नष्ट हो गई, उनकी आज़ादी नष्ट हो गई। वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट तत्कालीन लोकप्रिय एवं महत्वपूर्ण राष्ट्रवादी समाचार पत्रों सोम प्रकाश को लक्ष्य कर लाया गया था और कहा जा सकता है कि यह अधिनियम मात्र सोम प्रकाश पर ही लागू हो सका। और सोम प्रकाश ने बंगाल में हुए नील आंदोलन के समय किसानों के हितों का समर्थन किया था और कालांतर में इस अधिनियम के अंतर्गत सोम प्रकाश, भारत मेहर, ढाका प्रकाश, सहचर आदि के खिलाफ मुकदमे चलाए गए और इस अधिनियम के तहत समाचार पत्रों को न्यायालय में अपील का कोई अधिकार नहीं था, क्योंकि आप देखिए स्वतंत्र न्यायपालिका भी नहीं थी उस समय। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को मुँह बंद करने वाला अधिनियम भी कहा जाता है। पूछ लेगा आपसे कि किस अधिनियम को मुँह बंद करने वाला अधिनियम करते हैं, तो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को। इस घृणित अधिनियम को लॉर्ड रिपन ने अठारह सौ बयासी में रद्द कर दिया और लॉर्ड कर्जन के द्वारा बंगाल विभाजन के कारण देश में उत्पन्न अशांति तथा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में चरमपंथियों के बढ़ते प्रभाव के कारण अखबारों द्वारा सरकार की आलोचना का अनुपात बढ़ गया, बढ़ने लगा और सरकार ने स्थिति से निपटने के लिए उन्नीस सौ आठ का समाचार पत्र अधिनियम लागू किया और इस अधिनियम में यह व्यवस्था की गई कि जिस अखबार के लेख से हिंसा व हत्या की प्रेरणा मिलेगी उसके चा, छापा खाने व संपत्ति को जब्त कर लिया जाएगा। अधिनियम में दी गई नई व्यवस्था के अंतर्गत पंद्रह दिन के भीतर पंद्रह दिन के भीतर उच्च उच्च न्यायालय में अपील की सुविधा दी गई और इस अधिनियम द्वारा नौ समाचार पत्रों के विरुद्ध मुकदमे चलाए गए और सात के मुद्रालय को जब्त करने का आदेश भी दिया गया। उन्नीस सौ दस के भारतीय समाचार पत्र अधिनियम में यह व्यवस्था की थी कि समाचार पत्र के प्रकाशक को कम से कम पाँच सौ रुपये और अधिक से अधिक दो हजार रुपये पंजीकरण पंजीकरण जमानत के रूप में स्थानीय सरकार को देना होगा।
इसके बाद भी सरकार को पंजीकरण समाप्त करने और जमानत जब्त करने का अधिकार होगा तथा दोबारा पंजीकरण के लिए सरकार को एक हज़ार रुपया से दस हज़ार रुपये तक की जमानत लेने का अधिकार था। और इसके बाद भी यदि समाचार पत्र सरकार की नज़र में किसी आपत्तिजनक सामग्री को प्रकाशित करता है तो सरकार के पास उसके पंजीकरण को समाप्त करने एवं अखबार की समस्त प्रतियाँ जब्त करने का अधिकार भी होगा। अधिनियम के शिकार समाचार पत्र दो महीने के अंदर स्पेशल ट्रिब्यूनल के पास अपील कर सकता था। आप लोग सोच के देखिए, आज आप देखिए कि आपके पास स्वतंत्र न्यायपालिका है, स्वतंत्र सरकार है, पुलिस व्यवस्था है, सब कुछ है। आज आप देखिए कि अगर सरकार के खिलाफ आप लोग लिख दीजिए, आपका क्या असर होगा आप सभी जानते हैं। तो उस समय तो आप देखिए हम लोग गुलाम थे, दूसरे के अधीन थे। प्रथम विश्व युद्ध के समय भारतीय सुरक्षा अधिनियम पास कर राजनीतिक आंदोलन एवं स्वतंत्र आंदोलन आलोचना पर प्रतिबंध लगा दिया गया और 1921 में सर तेज बहादुर सप्रू की अध्यक्षता में एक प्रेस कमेटी नियुक्त की गई और समिति के सुझाव पर 1908 और 1910 के अधिनियमों को समाप्त कर दिया गया। 1931 में इंडियन प्रेस इमरजेंसी एक्ट लागू किया गया और इस अधिनियम द्वारा 1910 के प्रेस अधिनियम को पुनः लागू कर दिया गया और इस समय गांधी जी द्वारा चलाए जा गए सविनय अवज्ञा आंदोलन के प्रचार को दबाने के लिए इस अधिनियम से सरकार को अधिक शक्ति प्राप्त हुई। 1932 में एक 1931 के अधिनियम को विस्तृत कर क्रिमिनल अमेंडमेंट एक्ट अथवा आपराधिक संशोधन अधिनियम लागू किया गया। मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत भारत सरकार ने प्रेस इंक्वायरी कमेटी की स्थापना समाचार पत्रों से जुड़े हुए कानून की समीक्षा के लिए किया था। आप लोग 1975 से 77 का समय देख लीजिए, जो आप देखते हैं इमरजेंसी का काल था, उस समय आप देखिए बड़े-बड़े पत्रकारों को जेल में डाल दिया गया था इंदिरा गांधी के समय। भारत में समाचार पत्रों प्रेस के इतिहास के विश्लेषण से स्पष्ट होता है कि जहाँ एक और एक और वेलेजली, मिंटो, लॉर्ड कैनिंग और लॉर्ड लिटन जैसे भारतीय शासकों ने प्रेस की स्वतंत्रता का दमन किया, वहीं दूसरी ओर Lord William Bentinck, Lord Hastings, Charles Metcalfe Macaulay और लॉर्ड रिपन जैसे लोगों ने प्रेस की आज़ादी का समर्थन किया। यानी कि कुछ लोग उसके पक्ष में थे, कुछ लोग इसके पक्ष में थे, समझ रहे हैं। राजा राम मोहन राय को भारतीय पत्रकारिता का जनक कहा जाता है। हिंदू पेट्रियाट के संपादक किस्टो किस्टोल्स पाल भारतीय पत्रकारिता का राजकुमार के रूप में इन्हें जानते हैं। ये आप देखिए भारतीय समाचार पत्रों पर नियंत्रण से संबंधित अधिनियम है, गवर्नर जनरल वायसराय और जिनके समय में ये आया और ये प्रभाव उन्नीस सौ निन्यानवे कब सत्रह सौ निन्यानवे का भारत सत्रह सौ निन्यानवे का समाचार पत्रों का पूर्व पत्रेक्षण अधिनियम लॉर्ड वेलेजली के द्वारा आया था। 1807 से सभी पुस्तक और पत्र पत्रिकाओं पर लागू हुआ ये। लॉर्ड हेस्टिंग्स ने ढील दी और संपादक मुद्रक और स्वामी का नाम स्पष्ट रूप से छपना छापना पड़ा इसमें। 1818 में ये समाप्त कर दिया गया था। 1823 का अनुज्ञप्ति अधिनियम जॉन एडम्स के समय आया था। अनुज्ञप्ति के बिना कोई भी साहित्य मुद्रित अथवा प्रकाशित करने पर चार सौ रुपये जुर्माना अथवा कारावास हो सकती थी इसके तहत।
अठारह सौ सत्तावन का अनुज्ञप्ति अधिनियम, ये धारा पंद्रह के तहत अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से उत्पन्न आपातकालीन स्थिति से निपटने के लिए। अठारह सौ सड़सठ का पंजीकरण अधिनियम, धारा 25 के तहत मुद्रालय एवं समाचार पत्रों को नियमित करना। अठारह सौ अठहत्तर का देसी भाषा समाचार पत्र अधिनियम लॉर्ड लिटन के समय आया था। कार्यवाही के विरुद्ध अपील की अनुमति नहीं, मुँह बंद करने वाला अधिनियम था ये। सोम प्रकाश, ढाका प्रकाश, भारत मिहिर सहचर के विरुद्ध कार्रवाई हुई थी। लॉर्ड रिपन ने इस अधिनियम को रद्द कर दिया था। लॉर्ड रिपन ने 1908 का समाचार पत्र अधिनियम, ये आप देखेंगे लॉर्ड लिटन के समय आया था। कार्यवाही के विरुद्ध 15 दिन के भीतर अपील की अनुमति दी गई थी। 1910 का भारतीय समाचार पत्र अधिनियम, इस अधिनियम के द्वारा लॉर्ड लिटन के 1878 की वर्नाकुलर प्रेस एक्ट के सभी घिनौने लक्षण पुनर्जीवित कर दिए गए। पूर्व के सभी अधिनियमों में सबसे कठोर था और कार्यवाही के विरुद्ध दो माह के भीतर अपील की अनुमति दी गई थी इसमें। और आप देखेंगे सर तेज बहादुर सप्रू की अध्यक्षता में 1921 में गठित समाचार पत्र समिति की अनुशंसा पर 1908 व 1910 के अधिनियम समाप्त हुए। फिर आप देखेंगे 1931 का भारत समाचार पत्र संकटकालीन शक्ति अधिनियम, ये 1910 के आदेश पुनः लागू हुए और धारा चार एक के तहत प्रांतीय सरकारों को सविनय अयोग्य आंदोलन को दबाने के लिए अधिक शक्तियां दी गईं। उन्नीस सौ सैंतालीस का समाचार पत्र जांच अधिनियम समिति, उन्नीस सौ इक्यानवे का समाचार पत्र आपत्तिजनक विषय अधिनियम, केंद्रीय व राजकीय समाचार पत्र अधिनियम समाप्त हुए। उन्नीस सौ चौवन के जे एस राजाध्यक्ष रिपोर्ट में अखिल भारतीय समाचार पत्र परिषद के गठन, पन्ना मूल्य मूल्य पद्धति अपनाने और वर्ग पहेलिका प्रतियोगिता बंद करने की अनुशंसा की गई। और कुछ समाचार एजेंसियां देख लीजिए आप लोग। ये राइटर, इसकी स्थापना 1860 में प्रथम समाचार एजेंसी थी। Associate press of India API 1905 में, फ्री प्रेस न्यूज सर्विस 1927 में, UPI United Press of India 1934 में। ये पूछ लेगा, कई बार आपसे पूछ लेता है कि इसकी स्थापना कब हुई थी, इसकी स्थापना कब हुई थी। तो एक सामान्य जानकारी आप लोगों को जरूर अपने पास रखना चाहिए। और इस तरह से आप देखेंगे कि आपका जो भारत में विभिन्न संस्थाओं का विकास वाला चैप्टर था ना, ये भी कवर हो जाता है। और आप लोग एंजॉय करते रहिए। आपके कोई सवाल हो, सुझाव हो तो आप लोग नीचे बता सकते हैं, लिख सकते हैं। अगली क्लास में हम लोग किसानों किसानों और आदिवासी जो आंदोलन हुए हैं उसके बारे में बात करेंगे। और आप देखेंगे वो क्लास भी आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगी। और वैसे ये सभी क्लासें आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण रहेंगी। और आप देखें, अगर आप लोग पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखेंगे तो अच्छी खासी संख्या में आपकी परीक्षा में क्वेश्चंस भी इन क्लासों से पूछे जाते हैं और मुख्य परीक्षा में भी काफ़ी आप लोगों का फायदा होगा इन क्लासों से। ठीक है, तो आप लोग एंजॉय करते रहिए, मेहनत करते रहिए, पढ़ते रहिए।